Hello friends, welcome back to Abodh IAS. So इस लेक्चर सीरीज में हम करने वाले हैं 100 क्वेश्चंस quants and reasoning के, जो UPSC CSE CSAT में 2021 PRELIMS के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितनी भी चार वीडियोस मैंने पार्ट में बनाई थी प्रीवियसली, उन सबको मैंने कंपाइल करके एक सिंगल वीडियो में लेके आया हूँ, जिसमें हम 100 क्वेश्चंस quants and reasoning के रेफरेंस क्या है, जो सीपीएफ की बुक है Central Police Forces Assistant Commandant Examination conducted by UPSC R Gupta's, वहां से मैंने ये क्वेश्चंस उठाए हैं। आप उस बुक को परचेज कर सकते हो, बहुत ही अच्छी बुक है। यहाँ से यूपीएससी डायरेक्ट क्वेश्चंस भी पूछती है CSAT के अंदर, समझ रहे हो इस बात को? तो आज वन शॉट प्रैक्टिस करने वाले हैं 100 क्वेश्चंस की। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। सो क्वेश्चन क्या है? I have few apples to be distributed. If I keep 2, 3 और 4 in a pack, I am left with 1 apple. If I keep 5 in a pack, I am left with none. What is the minimum number of apples I can have to pack and distribute? देखो, इसी तरह के CSAT में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ गया तो आपके लिए बहुत इजी है इसको आंसर करना। क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि आपके पास कुछ सेब है जिसको आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है। अगर आप 2, 3 और 4 किसी पैकेट में डालते हो सेब, तो आपके पास एक बचेगा। कहने का मतलब जब आप दो दो करके किसी थैले में सेब को डालते रहोगे तो लास्ट में आपके पास एक बचेगा। जैसे कि मान लो आपके पास 11 एप्पल्स हैं, तो दो दो करके आप 5 बार डाल सकते हो, तो 2 गुना 5 10, लास्ट में बचा कितना? एक एप्पल बचा। यही तो दे रखा है कि if I keep 2 3 4 in a pack I am left with 1 apple. तो ये सबके साथ है, 2 डालोगे तो भी एक बचेगा, 3 3 करके डालोगे तब भी एक बचेगा, 4 4 करके थैले में डालोगे सेब को तब भी एक बचेगा। तो इस केस में हमें क्या करना पड़ता है, इस केस में हमें लेना होगा एलसीएम। अब 2, 3 और 4 का एलसीएम कितना होगा, लिस्ट कॉमन फैक्टर क्या होगा इसका, इसका लिस्ट कॉमन फैक्टर होगा 12। क्लियर? बिकॉज दो बारह से भी, बारह दो से भी भाग होता है 6 पे, बारह तीन से भी भाग होता है 4 पे, बारह चार से भी भाग होता है 3 पे, तो इसका लिस्ट कॉमन फैक्टर होगा 12। क्लियर? अब सेकंड स्टेटमेंट क्या दे रखी है कि if I keep 5 in a pack I am left with none, कि अगर मैं पांच पांच सेब रखता हूं थैले में तो कुछ भी नहीं बचता। तो मान लो अगर 12 एप्पल थे स्टार्टिंग में, तो 5 अगर मैं रखूंगा और फिर 5 रखूंगा 10, तो मेरे पास लास्ट में 2 बचे। बट स्टेटमेंट में क्या दे रखा है, लेफ्ट विद नन, कि कुछ भी नहीं बचता, तो 12 तो नहीं होगा। समझे इस बात को? तो अब इस एलसीएम को क्या करो, आप 2 से मल्टीप्लाई कर दो। क्लियर? जब 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, 24। फर्स्ट केस में हमने एलसीएम लिया 12, तो सेकंड स्टेटमेंट तो सेटिस्फाई नहीं होती है, फर्स्ट तो हो जाती है, सेकंड नहीं होती। तो इस केस में आप क्या करोगे, 12 को फिर 2 से गुना करोगे तो कितना आएगा, 24 आएगा। अब 2 3 4 का एलसीएम 24 भी होता है, 12 का जो भी टेबल होगा वो इनका एलसीएम होगा। समझे इस बात को? अब हमें क्या देखना है कि पांच पांच एप्पल जब हम इसमें रखेंगे तो क्या होगा, 5 इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव।
and left with none. तो इसका मतलब 24 प्लस 1 25 कर दें, क्योंकि हमें सेकंड स्टेटमेंट को सेटिस्फाई करना है। If I keep 5 in a pack I am left with none, यानी कि मान लो इनिशियली 25 सेब थे। अब मैं आपको और अच्छे से इसको क्लियर करके बता देता हूं। मान लो स्टार्टिंग में क्या थे, 25 एप्पल्स थे, क्लियर। तो अगर मैं दो दो के रखता हूं तो कितने होंगे, दो गुना बारह चौबीस, तो बचेगा कितना, एक बचेगा, लेफ्ट विद 1, बिल्कुल सही बात है। अगर मैं तीन तीन के रखता हूं तो कितने होंगे, तीन गुना आठ चौबीस, फिर एक बच गया। अगर मैं चार चार के रखता हूं तो कितना हो गया, चार छह चौबीस, फिर एक बच गया। और अगर मैं पांच पांच के रखता हूं तो कितना हो गया, पांच गुना पांच पच्चीस, लेफ्ट विद नन, क्लियर। तो इस तरह से कंडीशन क्या होगी, सेटिस्फाई होगी। तो मेरे पास कम से कम 25 सेब होने चाहिए इन दो कंडीशंस को सेटिस्फाई करने के लिए। तो इस तरह से ये होगा। यहाँ पे आपको करना कुछ नहीं था, सिंपली एलसीएम लेना था 2 3 4 का, वो एलसीएम आ जाता 12। फिर आपको सेकंड स्टेटमेंट देखनी थी क्या वो सेटिस्फाई होती है या नहीं। तो हमने ये पाया कि अगर 12 सेब लेते हैं तो सेकंड कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती। तो हमने क्या किया, इसको 2 से गुना किया तो 24 आया, उसमें एक और जोड़ दिया तो वो आ गया 25। बिकॉज पांच पांच सेब रखेंगे थैले में तो कुछ भी नहीं बचेगा, तो पांच गुना पांच पच्चीस सिंपली। तो इसमें कुछ नहीं करना था ज्यादा, एलसीएम लेना था और थोड़ा सा आपको अपनी बुद्धि लगानी थी किस तरह से इसको कर सकते हैं, दैट्स इट। ऐसे ही क्वेश्चन CSAT में पूछे जाते हैं, थोड़े से ट्रिकी होते हैं, डिफिकल्ट बिल्कुल भी नहीं होते। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, विच रन फास्टर, आपको बताना है इसमें से कौन, आप which run faster, a train running at 120 kilometre per hour और a car speeding at 200 metre पर 6 सेकेंड्स। तो आपको ये बताना है इनमें से कौन तेज दौड़ता है। तो आप या तो इस मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में चेंज करके कंपेयर कर लो, या फिर इस पहले वाले जो स्पीड है ट्रेन की जो कि किलोमीटर पर आवर में दे रखी है उसको मीटर पर सेकंड में चेंज करके कंपेयर कर लो। तो मीटर पर सेकंड में किस तरह से चेंज करते हैं, 120 इंटू फाइव बाई एटीन करते हैं, क्योंकि एक किलोमीटर में 1000 मीटर होते हैं और एक घंटे में 3600 सेकंड होते हैं। तो ये कितना आ जाएगा, पांच दूनी अठारह, पांच दूनी दस, अठारह दूनी छत्तीस, पांच बटे आठ। तो ये 120 किलोमीटर को जब मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे तो फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे, समझे इस बात को। तो ये कितना आ जाएगा, छह सौ बटा अठारह विच इज टू हंड्रेड बाई सिक्स। और यहाँ पे कार की स्पीड भी कितनी दे रखी है, टू हंड्रेड बाई सिक्स। इसका मतलब दोनों की स्पीड क्या हो जाएगी, बराबर हो जाएगी। तो ऑप्शंस में अगर ऐसे हो कि both will run at same speed, तो उस वो ऑप्शंस हमें क्या करना है, टिक करना है। क्लियर। अगला है Mohan is fifteenth from both the end of a row of boys. जो मोहन है उसकी पोजीशन क्या है, 15वीं पोजीशन है। तो हाउ मेनी बॉयज, तो क्वेश्चन क्या पूछा है, how many boys are there in the row. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है।
ट्राई करो इसे आंसर करने का। देखो मोहन की जो पोजीशन है वो फिफ्टींथ है फ्रॉम बोथ दी एंड्स। तो इस तरह से मान लो मोहन है वो पंद्रहवीं पोजीशन पे है फ्रॉम द लेफ्ट एंड और पंद्रहवीं पोजीशन पे है फ्रॉम द राइट एंड। तो यहाँ पे अगर इसकी फिफ्टींथ पोजीशन है तो यहाँ पे कितने स्टूडेंट्स होंगे? ऑब्वियस सी बात है फोर्टीन होंगे, तभी तो इसकी फिफ्टींथ पोजीशन है। सिमिलरली यहाँ पे भी फोर्टीन स्टूडेंट होंगे, तभी तो इसकी फिफ्टींथ पोजीशन है फ्रॉम द बोथ एंड। अब चौदह और चौदह कितने हो गए? अट्ठाईस हो गए, और एक उसकी पोजीशन होगी मोहन की प्लस एक, उनतीस। तो टोटल कितने बॉयज हैं इन दी रो? Twenty nine. क्लियर? कुछ भी नहीं है इसमें। नेक्स्ट इसी तरह का एक क्वेश्चन है कि in a row of girls if Sita who is seventh from the left and Leena who is ninth from the right interchange their seats. जो सीता है उसकी पोजीशन कैसी है? सेवंथ है। ये किसकी पोजीशन है? सीता की। सेवंथ है फ्रॉम द लेफ्ट, इसके यहाँ पे सिक्स गर्ल्स हैं पीछे, और लीना की पोजीशन नाइन्थ है from the right. Clear? Leena की पोजीशन क्या है? नाइन्थ है फ्रॉम द राइट, यानी कि लीना के पीछे एट गर्ल्स हैं। नेक्स्ट आपको दे रखा है कि अगर वो अपनी सीट को इंटरचेंज करते हैं, यानी कि लीना यहां चली जाती है, सीता यहां चली जाती है, then Sita becomes eleventh from the left. तो सीता की जो पोजीशन है, जब सीता लीना की जगह आ जाती है ना, तो इसकी पोजीशन क्या हो जाती है? इलेवेंथ हो जाती है from the left. Clear? So how many girls are there in a row? बिल्कुल सिंपल सा है। अगर सीता की पोजीशन इलेवन हो गई तो दस इसके पीछे रही और ग्यारहवीं सीता खुद रही, तो ग्यारह तो एक हो गए और आठ इसके पीछे थी, ग्यारह और आठ टोटल कितने हो गए? उन्नीस, नाइनटीन गर्ल्स हो गए। तो टोटल गर्ल्स कितनी है रो में? नाइनटीन है। एक बार और आप देख लो इसको, यहाँ पे क्या दे रखा है, हमें निकालना है कि कितनी लड़कियां हैं रो के अंदर। क्लियर? और इंटरचेंज क्या दे रखा है? सीता का दे रखा है, सीता इलेवेंथ पोजीशन पे आ जाती है फ्रॉम द लेफ्ट। तो हमें मोटे मोटे तौर पर यह तो पता है कि सीता की पोजीशन इलेवेंथ है फ्रॉम द लेफ्ट, ये सीता की पोजीशन है। इसका मतलब टोटल गर्ल्स यहां तक तो इलेवन हो गई, दस इसके पीछे वाली, ग्यारहवीं सीता खुद हो गई। समझे इस बात को? और लीना की जो पोजीशन है वो नाइन्थ है फ्रॉम द राइट, यानी लीना के पीछे टोटल कितनी होगी? एट हो गई। तो ग्यारह प्लस आठ हम जोड़ देंगे, क्योंकि लीना की पोजीशन पे तो सीता आई है, समझो इस बात को। तो बच गई यहाँ पे आठ, तो ग्यारह और आठ कितने हो गए टोटल? उन्नीस हो गए। कुछ भी नहीं करना इसमें, इतना सिंपल क्वेश्चन है कि ये यूं समझो आप बीस से तीस सेकंड्स के अंदर होने वाले हैं।
जब आप इस पूरी लेक्चर सीरीज को देखोगे, आप इस कोर्स को पूरा करोगे, आप अपनी स्पीड को खुद देखोगे कि आपकी स्पीड इंक्रीज हो रही है, क्योंकि मैं इसी तरह के क्वेश्चंस लाने वाला हूं जो कि फ्रिक्वेंटली एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, a man travels 12 kilometre west. अब आपको कार्डिनल डायरेक्शन पता होनी चाहिए, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, ये ईस्ट होता है, ये वेस्ट होता है, ये नॉर्थ वेस्ट हो गया, ये नॉर्थ ईस्ट हो गया, ये साउथ ईस्ट हो गया और ये साउथ वेस्ट हो गया। तो इस तरह से जो कार्डिनल डायरेक्शन है उस, उसके बारे में आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। A man travels 12 kilometre west, यानी कि 12 किलोमीटर वेस्ट चलता है, and then 3 kilometre towards south. एक आदमी यहाँ से 12 किलोमीटर वेस्ट चला और 3 किलोमीटर साउथ चला, 3 किलोमीटर साउथ चला, एंड देन 8 किलोमीटर ईस्ट, और 8 किलोमीटर ईस्ट चलता है, यानी ये 8 हो गया और ये कितना है 12 है, यानी ये कितना बच गया, बाकी का 4 बच जाता है, ये बाकी का 4 बच जाता है। समझे इस बात को? So how far he is from the starting point. अब ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट है और ये यहां पर है, कहने का मतलब इस तरह से होगा, ये इसका क्या है स्टार्टिंग पॉइंट, और अभी ये कहां पर है, यहां पर खड़ा है। अभी कहां पे स्टैंडिंग है ये, अभी ये कहां पर खड़ा है, इस पॉइंट पे खड़ा है। तो आपको यहां से लेकर यहां तक का आपको डिस्टेंस बताना है। तो ये सिंपल क्या दिख रहा है आपको, पाइथागोरस। देखो CSAT में पाइथागोरस से रिलेटेड एक दो क्वेश्चंस आपको जरूर मिलेंगे। ट्रिपलेट्स याद रखने हैं, तो ये क्या है पाइथागोरस ट्रिपलेट्स, जैसे कि 3 4 5, 6 8 10, 5 12 और 13। क्लियर? सो इस तरह से जो कॉमन ट्रिपलेट्स हैं वो 10 एक याद रख लो आप, नेट पे आपको मिल जाएंगे, सर्च कर लेना पाइथागोरस ट्रिपलेट्स। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो 3 4 5 6 8 10, 7 24 25, 5 12 13, 20 21 29, इस तरह से ये ट्रिपलेट याद रखो। तो अगर आपको दो वैल्यू दे रखी हो, जैसे 3 और 4 दे रखा हो तो आंसर 5 होगा, समझ रहे हो इस बात को? तो सिमिलरली यहाँ पे क्या दे रखा है आपको, ये 4 दे रखा है, देखो 12 में से 8 गए 4, ये वाला डिस्टेंस 4 हो गया, और ये कितना दे रखा है, 3 किलोमीटर साउथ चला था ना वो, तो ये कितना दे रखा है आपको 3 किलोमीटर। अब आपको क्या करना है, ये डिस्टेंस निकालना है यहाँ से यहाँ तक का, तो 3 और 4, 3 4 आ गए, ट्रिपलेट्स कौन सा रह गया, 5 रह गया। अगर आपको ट्रिपलेट्स याद नहीं रखने तो आप सिंपली पाइथागोरस थ्योरम लगा दो, 3 की स्क्वायर 9 हो गई, 4 की स्क्वायर 16 हो गई, तो आ गया 25, 25 की रूट आ गई 5। क्लियर? सो इस तरह से आपको करना है। क्वेश्चन नंबर 6 है, if the letter of the word Adi Shankaracharya, were written in the reverse order, which will be the third letter to the right of seventh letter from the left. तो आपको ये बताना है जो आदि शंकराचार्य है अगर उसको रिवर्स लिखा जाता है, यानी कि आदि शंकराचार्य में क्या है, A D I S H A N K R A C H A R Y A, इसको अगर उल्टा हम लिखें A Y R A C H इस तरह से, तब हमें बताना है कि कौन सा थर्ड लेटर है to the right of the seventh letter from the left. अब इसको करने के दो तरीके हैं, या तो आप इस तरह से करो कि उसको उल्टा लिखना स्टार्ट करो A Y R A H C इस तरह से, तो इसमें क्या होगा, टाइम ज्यादा लगेगा। तो इसका इजी तरीका क्या है करने का, अब यहाँ पे देखो रिवर्स ऑर्डर में लिख रखा है, इसका मतलब जो हमें गिवन कंडीशंस है उसको हम क्या करेंगे, उल्टा लिख देंगे। कहने का मतलब which will be the third letter to the right की जगह हम लिख देंगे यहाँ पे left of the seventh letter from the right. तो इसको हमें उल्टा करने की फिर जरूरत नहीं पड़ेगी। क्लियर? तो आदि शंकराचार्य में seventh letter from the right कौन सा हुआ, 1 2 3 4 5 6 एंड 7 ए हुआ। और इसके लेफ्ट में कौन सा हुआ, इसका लेफ्ट कौन सा हुआ, ये वाला, इसका राइट ये हुआ, इसके लेफ्ट में क्या हुआ, 1 2 एंड 3। जो थर्ड लेटर है इसके लेफ्ट में वो कौन सा है, के। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, K will be the right answer. Simple है। सो इस तरीके से इसको करो। अगला क्वेश्चन, सो इसमें क्या दे रखा है, how many eights are there in the following sequence which are preceded by 5 but not immediately followed by 3। मतलब कंडीशन कैसी होनी चाहिए कि 8 से पहले 5 आना चाहिए बस, बट उसके बाद 3 नहीं आना चाहिए। क्लियर? तो यहाँ पे देखो 5 8 3 है, तो ये कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करता because 8 is preceded by 5 as well as 3, but in the given condition हमें क्या दे रखा है कि 8 should be preceded by 5 but not immediately followed by 3। Clear? तो ये वाला नहीं होगा। फिर यहाँ पे है 5 8 6, ये बिल्कुल ठीक है, 8 is preceded by 5 but not immediately followed by 3 because 8 is immediately followed by 6। तो एक तो ये हो गया। फिर यहाँ पे आप ये देखो 3 8 5 ये नहीं हो सकता because here 8 is not preceded by, not immediately preceded by 5। Clear? तो दूसरा तो ये भी नहीं होगा। फिर यहाँ पे 5 8 4 ये बिल्कुल ठीक है, 8 is preceded by 5 but not immediately followed by 3, तो दूसरा हो गया। फिर यहाँ पे देखो 5 8 3 ये नहीं हो सकता। फिर यहाँ पे है 5 8 7 ये बिल्कुल हो सकता है, तो 3 हो गया। फिर यहाँ पे आप ये देख सकते हो 5 8 2 ये भी होगा, और 2 8 5 में ये नहीं हो सकता because here 8 is not preceded by 5। Clear? तो इस तरह से टोटल कितने ऐसे 8 हो जाएंगे जिनके पीछे 5 आता है और बिल्कुल आगे 3 नहीं आता, ऐसे कितने हो जाएंगे, 4 हो जाएंगे। तो इसका आंसर क्या होगा, 4।
सिंपल है बिल्कुल। Next question, the average of the consecutive odd number to 200 is. आपको एवरेज बतानी है ऑड नंबर की 200 तक की। देखो इसको करने के लिए सबसे पहले आपको सबमिशन पता होना चाहिए। तो सबमिशन निकालने के लिए फॉर्मूला क्या लगता है, n by two, two A plus N minus one D. Clear? कोई nth टर्म है, अगर आपको उसका सबमिशन निकालना है तो इस तरह से निकलेगा। तो यहाँ पे n क्या है, कितने नंबर ऑफ टर्म्स हैं, 0 से लेके 200 तक अगर हम बात करें तो कितने ऑड नंबर आते हैं, ऑड नंबर कितने आते हैं, 100 आएंगे, 100 ही ऑड होते हैं और 100 ही इवन नंबर होते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10, इसमें से एक क्या है, ऑड नंबर है, 3 भी ऑड नंबर है, 5 भी ऑड नंबर है, 7 भी ऑड नंबर है, 9 भी ऑड नंबर है। तो इस तरह से 1 से 10 के बीच में 5 ही ऑड है और 5 ही इवन नंबर है। सिमिलरली 0 से 200 के बीच में 100 ऑड नंबर होंगे, 100 इवन नंबर होंगे, तभी तो जाके ये 200 होगा टोटल। क्लियर? तो nth टर्म कितनी हो जाएगी ऑड नंबर के लिए, 100 हो जाएगी। और फर्स्ट ऑड नंबर कौन सा है, 1 है। यहाँ पे a क्या है, first term that is 1 plus n minus one D. Nth term कितनी है, 100 माइनस 1, और d क्या होता है, डिफरेंस होता है। अब 1 3 5 7 9 11 13, इनके बीच में कितना डिफरेंस है, दो दो का डिफरेंस है सब में, तो यहाँ पे डिफरेंस लगा देंगे। क्लियर? तो 100 बाई 2 कितना हो जाएगा, 50, ये आ गया आपके 2 प्लस 99 इंटू 2 कितना हो गया, 198, तो ये आ गया आपके 200 इंटू 50। क्लियर? अब हमें एवरेज निकालनी है। एवरेज कैसे निकलती है, ये हमारे पास सम आ गया 200 इंटू 50, हमारे पास क्या आ जाता है, सम आ जाता है ऑड नंबर का 0 से लेके 200 के बीच में। क्लियर? अब एवरेज निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 100 से डिवाइड करना पड़ेगा, बिकॉज टोटल ऑड नंबर कितने हैं, 100 है, तो इसको जब 100 से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, 100 आ जाएगा। So the average of consecutive odd numbers to 200 is 100। Clear? Question number 9 है, by selling 66 metre of cloth a person gains the cost of 22 metre, find his gain percentage. अब 66 मीटर का जो कपड़ा है उसको बेचने पे उसको बासठ मी-, 22 मीटर के कपड़े जितना फायदा होता है। कहने का मतलब छियासठ बटा बाईस, तीन, तीन गुना उसको फायदा हो रहा है, तो उसका गेन परसेंटेज कितना हुआ, उसका गेन परसेंटेज कितना हुआ। अब 100 को आप क्या करो, 3 से डिवाइड कर दो, तो कितना आ जाएगा, 33 1 बाई थ्री परसेंटेज। क्लियर? बहुत इजी सा है। क्वेश्चन नंबर 10 है, A invest rupees 3000 for 1 year in a business, how much B should invest in order that the profit after 1 year may be divided into ratio of 2 ratio 3। तो इसमें आपको क्या करना है, 3000 को 12 से मल्टीप्लाई करना है।
एक साल में बारह महीने होते हैं, तो कितना हो गया टोटल? छत्तीस हजार रुपए। रेशो कितनी दे रखी है प्रॉफिट की? दो रेशो तीन दे रखी है। ये दो रेशो तीन दे रखी है ए की और बी की। क्लियर? अब छत्तीस हजार आ गया टोटल ए का। अब छत्तीस हजार रुपए ए की इन्वेस्टमेंट आ चुकी है, तो हमें निकालनी है बी की इन्वेस्टमेंट और या फिर प्रॉफिट। क्लियर? सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो टू रेशो थ्री दे रखा है, अब ये जो दो है ए का, इसको डिवाइड कर देंगे थर्टी सिक्स से, तो कितना आएगा? एटीन थाउजेंड। एटीन थाउजेंड को थ्री से हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे और ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे, because one year is equal to twelve months. Clear? So यहाँ पे कितना आएगा, तीन चौक बारह, और ये किस पे जाएगा, पैंतालीस सौ पे। चार चौक सोलह, सिक्सटीन थाउजेंड, और पांच चौके बीस, सोलह और दो अठारह। तो यहाँ पे बी की जो इन्वेस्टमेंट है वो पर मंथ कितनी आ जाएगी, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज। ये इसका आंसर होगा। क्लियर? बिल्कुल सिंपल है, करना कुछ नहीं था। तीन हजार रुपए महीने की इन्वेस्टमेंट दे रखी है एक ही। जब भी आपको इस तरह से इन्वेस्टमेंट दी हो तो आपको उसको एक महीने की मान के चलना है और बारह से गुना कर देना है। क्लियर? तो इस केस में क्या होगा, थ्री थाउजेंड को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे, छत्तीस हजार आएगा। फिर ए और बी की रेशियो दे रखी है, तो ए की कितनी है, टू है, और बी की है थ्री। इसका मतलब छत्तीस हजार को दो से भाग करेंगे तो अठारह आएगा, अठारह को तीन से गुणा करके बारह से भाग कर देंगे तो बी की पर मंथ की इन्वेस्टमेंट निकल जाएगी। बहुत ही सिंपल है ये, बीस बीस तीस सेकंड में होने वाले। आपको यहाँ पे कॉपी पेन की भी आवश्यकता नहीं है। क्लियर? नेक्स्ट ट्राई करो बिना कॉपी और पेन का यूज किए इसको सॉल्व करने की। A's capital is twice that of B's capital. A की जो कैपिटल है, मतलब ए का जो निवेश है या उसके पास जो पूंजी है वो बी से दुगुनी है, और बी के पास जो पूंजी है वो सी से तिगुनी है। कहने का मतलब मान लो जो बी है उसके पास फिफ्टीन है कैपिटल, मान के चलो, तो ए के पास दुगुनी है तो ए के पास कितनी होगी, थर्टी हो गई, और बी के पास सी की तिगुनी है, यानी बी के पास अगर पंद्रह है तो सी के पास पांच हो गई। क्लियर? ए बी और सी के पास कितनी कैपिटल हो गई, ए के पास हो गई बी की दुगनी, दैट इज थर्टी, बी के पास हो गई फिफ्टीन और सी के पास कितनी होगी फाइव, और हमें रेशियो निकालनी है तो रेशियो कितनी आ जाएगी, छह रेशियो तीन रेशियो एक। सिंपल है बिल्कुल। कैसे हमने किया, मान लो बी की कैपिटल फिफ्टीन है, ए की दुगुनी है उससे तीस, और फिर बी की कैपिटल कितनी है, सी से तिगुनी है, यानी कि सी की तीन हो गई, सी की पांच हो गई, इनकी रेशियो निकालनी है, पांच एकम पांच, पांच तीन पंद्रह, पांच एक तीस, तो छह रेशियो तीन रेशियो एक, विदाउट कॉपी पेन। क्लियर? दस से बीस सेकंड में उड़ा दो, बीस सेकंड्स में उड़ा दो।
बस इतना ही खेल है। नेक्स्ट, इसको भी ट्राई करो बिना कॉपी पेन के करने का। A student has to secure 40% marks to get through. 40% marks चाहिए उसको पास होने के लिए किसी पेपर में। If he gets 40 marks and fail by the 40 marks, अगर उसको 40 नंबर मिलते हैं और 40 नंबर से फेल हो जाता है, then find the maximum marks set by the examination. तो आपको टोटल बताना है कि पेपर कितने नंबर का था। अब यहाँ पे देखो 40 नंबर उसको मिलते हैं और 40 से फेल हो जाता है, तो 40 और 40 80 हो गए, और पासिंग मार्क्स 40% है। अब 80 40% किसका होता है? 80 40% किसका होता है? 200 का होता है। 200 का 40% 80 तो होता है। क्लियर? तो मैक्सिमम मार्क्स कितने थे? 200 थे। एज सिंपल एज दैट। 10 से 20 सेकंड में ये भी उड़ा दिया हमने। इसी तरह से करना है। अब यहाँ पे ये अब मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं अगर नहीं समझ में आया तो। देखो 40 number, if he gets 40 marks and fail by 40 marks, यानी कि 40 नंबर उसको मिले और 40 से वो फेल हो गया, मतलब 40 और चाहिए थे, तो टोटल मार्क्स 80 हो गए। अब ये जो 80 नंबर है ये 40% है कुल नंबर के। जो मैक्सिमम मार्क्स है उसके 40% क्या है? 80 marks, that is minimum passing marks. Clear? So 200 का 40% कितना होता है? 80 तो होता है। तो मैक्सिमम मार्क्स कितने हो गए? 200 हो गए। Clear? Question number 13, a motorcycle is sold at a gain percentage of 18%, मतलब एक motorcycle, a motorcycle is sold at gain of 18%. If it had been sold for rupees 590 more, 23% would have been gained. So the cost price of the motorcycle is. ध्यान से देखो इसको कि एक मोटरसाइकिल को 18% के लाभ प्रतिशत पर बेचा, बेचा जाता है। अगर उसको 490 रुपए और ज्यादा, मतलब मान लो हमने 2000 का बेचा, तो अगर उसको 2490 रुपए पे और ज्यादा बेचा जा, बेचा जाए तो कुल 23% का लाभ होगा। तो हमें कॉस्ट प्राइस बताने हैं मोटरसाइकिल के। इसको करने का तरीका क्या है, या तो पहले आप ये मान लो let the CP of motorcycle is X, फिर उस पर परसेंटेज निकालो, इससे बहुत लेंथी हो जाएगा। शॉर्ट ट्रिक्स क्या है इसकी, सिंपली आपको क्या करना है, 18% का पहले उसको प्रॉफिट हो रहा था और जब उसने 490 पे ज्यादा कर दिया, मतलब 490 रुपए बढ़ा दिए, तो 23% का प्रॉफिट हुआ, यानी कि प्रॉफिट बढ़ा कितना, 18 से 23 कितना बढ़ गया, 5% बढ़ गया। अब ये 5% क्यों बढ़ा, क्योंकि 490 रुपए बढ़ा दिए गए, यानी कि 5% पे 490 रुपए बढ़ रहे हैं, 5% पे 490 रुपए बढ़ रहे हैं, तो 490 को 5 से भाग करना है, पांच निम पैंतालीस, पांच आठ चालीस, अट्ठानवे गुणा सौ, यानी कि जो कॉस्ट प्राइस है मोटरसाइकिल का कितना था, 9800 रुपए। ये इसका आंसर हो जाता है। करना कुछ नहीं था, दो आपको परसेंटेज दे रखे हैं गेन के, उनमें से माइनस कर देना था और फिर कितना, और फिर आपको 490 से डिवाइड करना था। बिल्कुल सिंपल है। जब आप इनकी प्रैक्टिस करते रहोगे तब आपकी स्पीड आप खुद देखोगे इतनी हो जाएगी कि आपको कॉपी पेन की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। 10 से 15 सेकंड में क्वेश्चन समझा और उड़ा दिया, इस तरह से आप करने लग जाओगे। क्वेश्चन नंबर 14 है, a boat moves down stream at the rate of 1 kilometre in 6 minutes. अब देखो डाउन स्ट्रीम में बोट जा रही है, डाउन स्ट्रीम समझते हो, अलोंग द स्ट्रीम, यानी कि नदी का जो बहाव है उसके साथ साथ चल रही है बोट, यानी बोट को मेहनत कम लगेगी। तो 1 किलोमीटर 6 मिनट में तय करती है। अब 1 घंटे में 60 मिनट होते हैं और 1 किलोमीटर 6 मिनट में तय करेगी तो 60 मिनट में यानी 1 घंटे में 10 किलोमीटर करेगी। 6 को 10 से गुना करो तो 1 किलोमीटर को भी 10 से गुना करो, यानी कि 1 घंटे में 10 किलोमीटर करेगी। तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड तो 10 किलोमीटर प्रति घंटा आ गई। क्लियर। अपस्ट्रीम के केस में यानी बहाव के अगेंस्ट, नदी का बहाव चल रहा है उसके अगेंस्ट 1 किलोमीटर कर रही है 10 मिनट में, यानी 10 गुना 6, 1 गुना 6, यानी 10 किलोमीटर प्रति घंटा उसकी डाउन स्ट्रीम स्पीड है और 6 किलोमीटर पर आवर उसकी अपस्ट्रीम स्पीड है। तो हमें स्पीड ऑफ करंट निकालनी है। अब 10 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम आ गई, 4 किलोमीटर अपस्ट्रीम आ गई, तो इनको माइनस कर दो, कितना आया 4। बट यहां तक नहीं है, स्पीड ऑफ करंट निकालने के लिए 2 से डिवाइड करना पड़ता है। क्लियर। सो 4/2 कितना आ गया 2, तो स्पीड ऑफ द करंट कितनी आ जाती है 2 किलोमीटर पर आवर। अब इसको कैसे किया, अब यहाँ पे देखो, a boat moves down, a boat moves downstream at the rate of 1 kilometre in 6 minute. 1 kilometre 6 मिनट में चली, तो 6 मिनट गुना में 10, 60 मिनट, यानी कि 1 घंटा। 1 घंटे में कितनी चली, यहाँ पे हमने गुणा 10 किया तो यहाँ पे भी गुणा 10 करेंगे, 10 किलोमीटर चली। तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड भैया हमारे पास कितनी आ गई, 10 किलोमीटर पर आवर। क्लियर। और अपस्ट्रीम की हमारे पास कितनी आ जाती है, 1 किलोमीटर अगर 10 मिनट में है तो 60 मिनट इसको करने के लिए 10 को 6 से गुणा करेंगे तो यहाँ पे भी गुणा 6 करेंगे तो 1 घंटे में अपस्ट्रीम कितना चलेगा, 6 किलोमीटर प्रति घंटा। क्लियर। अब ये 6 किलोमीटर पर आवर क्या आ गया, अपस्ट्रीम आ गया। अपस्ट्रीम यानी मान लो नदी का बहाव इस डायरेक्शन में है तो बोट ऐसे जा रही है, ये स्ट्रीम है और ये बोट है, ये होता है अपस्ट्रीम। अगर नदी का बहाव ऐसे है तो बोट इस तरह से जा रही है, इसको काटते हुए, ये अपस्ट्रीम हो जाता है, तो टाइम ज्यादा लगता है बोट को क्रॉस करने के लिए, तो बोट को चलने में क्या होता है, टाइम ज्यादा लगता है। क्लियर। तो इस तरह से हमें बताना है स्पीड ऑफ करंट। अब स्पीड ऑफ करंट का फॉर्मूला होता है speed of downstream minus speed of upstream divided by 2। Speed of downstream कितना है, 10 है, अपस्ट्रीम है 6 divided by 2, that is 4 by 2, 2 kilometre per hour. Clear. So इसको ऐसे करना है, प्रैक्टिस से आप विदाउट कॉपी पेन वही 20 से 30 सेकंड में इसको कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 15।
A can run 100 metre in 20 seconds, B run in 25 seconds. A will beat B by, trick बताता हूं मैं सिंपली आपको क्या करना है, 25 में से 20 माइनस करो, आया 5 सेकंड। अब इसको आप क्या करो, 100 मीटर से डिवाइड कर दो, क्लियर। तो कितना आ जाएगा, 20 metre. So A will beat B by 20 metre. इसको और मैं आपको करने का तरीका बता देता हूं, अगर आपको थोड़ा सा लेंथी, मैं आपको एक लेंथी तरीका बता देता हूं। देखो ए की स्पीड निकाल लो, ए की स्पीड क्या है, 100 बाई 20, यानी कि एक सेकंड में 5 मीटर दौड़ता है ए, और बी एक सेकंड में 100/25 यानी कि 4 मीटर, ठीक है। अब यहाँ पे ये देखो, अब ए बी को हराएगा, मान लो एक रेस लग गई उसमें ए को बी को हराना है, तो ए तो 20, ए क्या करेगा, 20 सेकंड पूरा दौड़ेगा, 20 सेकंड में वो 100 मीटर कवर कर लेगा, तभी तो वो रेस के फाइनल पॉइंट तक पहुंचेगा। और ये 20 सेकंड में कितना पहुंचेगा, ये पहुंचेगा 20 गुणा 4, 80 मीटर। तो ए जब 100 मीटर लाइन पर पहुंच गया तो बी 80 मीटर की दूरी पर है, तो दोनों में दूरी कितनी है, 20 metre. So A will beat B by 20 metre.
Question number 16, a dog is taken out every morning by the owner whose house face east. They walk 200 meter west, then 500 meter in south direction. Which direction should they take to reach home? So इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं CSAT में, इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आपको कार्डिनल डायरेक्शन के बारे में पता होना बहुत ही सिंपल हो जाएगा फिर आपके लिए। तो ये हो गया आपके north, south, east and west direction. तो अगर ओनर का हाउस ईस्ट फेसिंग है, उनका जो हाउस है वो किस तरह से, इस तरह से ईस्ट फेसिंग हाउस है। They walk 200 metre west, यानी कि 200 मीटर वो यहाँ से किस तरह से चले, वेस्ट की तरफ चले 200 metre. And then 500 metre in the south direction, और फिर 500 मीटर कैसे चले, साउथ डायरेक्शन में। So which direction should they take to reach the home. अब उनको घर वापस जाने के लिए कौन सी डायरेक्शन लेनी पड़ेगी। अब उनका घर इस, इस डायरेक्शन में है, 200 मीटर ऐसे चले, 500 मीटर इस तरह से चले, तो उनको वापस घर जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस तरह से चलना पड़ेगा और फिर ऐसे जाना पड़ेगा। क्लियर। तो उनको कौन सी डायरेक्शन लेनी पड़ेगी, ये हो गई नॉर्थ और ये हो गई ईस्ट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, north east direction, north east direction. So ये इसका आंसर हो गया। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 17 क्या कहता है, Madan and Mohan are partner in a business. Madan invest rupees 5000 for 5 month. So 5000 into 5 कर देते हैं। And Mohan invest rupees 6000 for 6 month. और मोहन ने कितने इन्वेस्ट किए, 6000 फॉर 6 मंथ्स। उनका प्रॉफिट होता है 610 रुपए। इनका प्रॉफिट कितना होता है, 610 रुपए।
तो आपको मोहन का शेयर बताना है प्रॉफिट में। क्लियर? तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई करना है, that is 25 into one thousand ratio thirty six into one thousand. One thousand one thousand cancel हो गया, ये आ गई पच्चीस रेशियो छत्तीस। अब 610 का प्रॉफिट है, तो हमें मोहन का शेयर बताना है। ये किसका हो गया, ये हो गया मदन का और ये हो गया मोहन का। तो 25 और 36 कितने होते हैं, 61 होते हैं। 610 को 61 से भाग करोगे तो कितना आएगा, 10 आएगा। 10 को 36 से गुना कर दो, बिकॉज हमें मोहन का शेयर बताना है, तो 360 रुपए हो गया। अगर हमसे मदन का शेयर पूछते तो कितना हो जाता, 61 को 610 से डिवाइड कर देते तो 10 आता, 25 को 10 से गुना करते तो 250 रुपए मदन का शेयर आ जाता। क्लियर? तो ये किसका शेयर आ चुका है, 360 रुपए मोहन का और 250 रुपए मदन का। सिंपल है बिल्कुल। Question number 18, what annual payment will discharge a debt of rupees 580 due in 5 years, the rate being 8% per annum. अब आपको 580 रुपए की उधार चुकता करनी है, 580 रुपए की उधार को चुकता करना है, 580 रुपए की उधार को चुकता करना है 5 साल में, और रेट ऑफ रेट कितना दे रखा है, 8% पर एनम दे रखा है। क्लियर? तो यहाँ पे आप मान लो 100 रुपए आपने फर्स्ट ईयर, मान लो 100 रुपए की इंस्टॉलमेंट्स आपको हर साल जमा करनी है, तो फर्स्ट ईयर में आप कितनी करोगे, 100 into eight into four. Second year में कितनी करोगे, 100 into eight into three. Third year में होगी 100 into eight into two, fourth year में 100 into eight into one and fifth year में 100 रुपीज। तो इस तरह से जब आप सौ सौ रुपए की इंस्टॉलमेंट में पैसे दोगे तो कितना हो जाएगा टोटल 5 साल में 580 रुपए का भुगतान। तो मान लो पहले साल आपने दिए 132 रुपए, 8% पर एनम 5 साल के अंदर। दूसरे साल में आपने 8% पर एनम के हिसाब से 3 साल के ब्याज पे कितने बने, 124 रुपए पे किए। तीसरे साल में आपने कितने किए, 116 रुपए। इसी तरह से फोर्थ ईयर में आपने कितने किए, 108। इसी तरह से फिफ्थ में आपने 100 किए, तो ये टोटल कितने हो गए, 580 रुपीज। तो 5 साल में इस तरह से आप भुगतान करोगे इसका। ये बहुत ही सिंपल है, आप अज्यूम करके देख लेना, 100 रुपए मान लिया, फिर हर साल आपको क्या करना है, उस पर ब्याज बढ़ाते जाना है। जैसे स्टार्टिंग में हमने 4 साल का किया, फिर हमने 3 का, फिर 2 का, फिर 1 का, फिर पांचवें साल 100 रुपीज दे के 580 रुपए का भुगतान कर दिया। क्लियर? क्वेश्चन नंबर 19 है, a man can row 6 kilometre per hour in still water and he finds that it takes him twice as long as to row down the river. Find the rate of stream. देखो सी सेट में पहले ऐसे क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते थे, बट अगर हम देखें 2020 का exam तो उसमें पूछा गया है रिवर से। तो यहाँ पे पहले मैं आपको फॉर्मूले बता देता हूँ। अगर आपको स्पीड निकालनी है, स्पीड ऑफ बोट निकालनी होती है स्टिल वाटर में, तो उसके लिए क्या फॉर्मूला लगता है? उसके लिए फॉर्मूला लगता है बोट निकाल, स्पीड ऑफ बोट निकालिए इन द स्टिल वाटर, उसके लिए फॉर्मूला लगता है downstream plus upstream speed divided by 2। Downstream speed plus upstream speed divided by 2, ये आ जाती है आपके पास speed of boat in still water. अगर हमें रेट ऑफ स्ट्रीम निकालना हो, यानी जो बहाव है नदी का, उसकी अगर स्पीड निकालनी है तो वो कैसे निकलती है? वो निकलती है downstream minus stream divided by 2, ये रेट ऑफ स्ट्रीम आ जाती है। क्लियर? तो क्वेश्चन हमें दे रखा है कि a man can row 6 kilometre per hour in still water. इसका मतलब हमें स्पीड ऑफ बोट दे रखी है या स्पीड ऑफ मैन दे रखी है 6 kilometre per hour in the still water. So we know the formula, that is upstream plus downstream divided by 2 is equal to 6. Clear? And he finds that it takes him twice as long as to row down the river. कहने का मतलब उसको जितना टाइम डाउनस्ट्रीम में लगता है उसका दुगुना टाइम अपस्ट्रीम में लगता है। देखो डाउनस्ट्रीम क्या होता है? अलोंग द स्ट्रीम। अगर नदी का बहाव इस तरह से जा रहा है तो अल, तो अगर बोट भी या आदमी इस तरह से जाए तो इसको बोलते हैं डाउनस्ट्रीम, यानी कि नदी के बहाव की दिशा में, विच इज अलोंग द स्ट्रीम। और अगर यही केस उल्टा हो, यानी कि नदी का बहाव इस साइड है बट बोट या आदमी अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, इसका मतलब वो नदी को काटते हुए जा रहा है, तो इसको क्या कहेंगे हम? अपस्ट्रीम। इसको हम क्या कह देंगे? Upstream, that is against the stream. तो इसमें उसको टाइम ज्यादा लगेगा, समझे इस बात को? तो यहाँ पे upstream plus downstream by is equal to six by two हो गई। अब अपस्ट्रीम का हमें कितना दे रखा है? टू एक्स दे रखा है, प्लस डाउन स्ट्रीम का हमें कितना दे रखा है? एक्स दे रखा है, divided by two is equal to six. So two x plus x by two is equal to six कितना हो गया? Three x by two is equal to six. यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ जाती है? 4 आ गई आपके। ये 4 क्या आ गया? ये आ गया आपके अपस्ट्रीम, यानी कि अगेंस्ट द स्ट्रीम। देखो अगेंस्ट द स्ट्रीम स्पीड कम हो जाती है, स्पीड कम हो जाती है, टाइम ज्यादा लगता है, टाइम ज्यादा लगता है, स्पीड कम हो जाती है अगेंस्ट द स्ट्रीम। और इसकी दुगुनी क्या है? डाउन द रिवर, यानी कि 8 किलोमीटर क्या हो गई? डाउन स्ट्रीम। डाउन स्ट्रीम क्या हो जाता है? Along the stream, along the stream, और टाइम क्या लगता है? कम लगता है। अपस्ट्रीम में टाइम ज्यादा लगता है, स्पीड कम होती है, डाउन स्ट्रीम में इसके अपोजिट होता है बिल्कुल, इसमें टाइम कम लगता है बिकॉज स्पीड ज्यादा होती है। तो 4 आ गया अपस्ट्रीम के केस में, 8 आ गया डाउन स्ट्रीम के केस में। तो हमें बताना है find the rate of stream. अब रेट ऑफ स्ट्रीम के लिए हमने देखा था, रेट ऑफ स्ट्रीम के लिए क्या होता है? Downstream minus upstream by 2। यहाँ पे सॉरी डाउन स्ट्रीम कर लेना, downstream minus upstream divided by 2, 8 minus 4 by 2 which is 2 kilometre per hour.
So rate of stream is 2 kilometre per hour. Simple है बिल्कुल। अब आ जाता है आपके पास सिलोगिज्म का क्वेश्चन, ये भी CSAT में पूछे जाने लगे हैं आजकल। इसके दो पार्ट्स हैं, सिलोग से रिलेटेड है। So all books are chairs, आपको स्टेटमेंट्स बतानी है वैलिड है या इनवैलिड है। ऑल बुक्स आर चेयर्स, यहाँ पे हम लिख देते हैं books, all books are chairs. Some tables are chair, some tables यानी कि कुछ टेबल्स चेयर्स भी है और जितनी बुक है वो सभी की सभी क्या है, चेयर्स है। तो ये एक डायग्राम बन जाता है। कंक्लूजन क्या है, some chairs are tables, some chairs, some chairs are tables. हाँ जी बिल्कुल सही बात है। सो कंक्लूजन यहाँ पे क्या हो जाती है, वैलिड हो जाती है। सेकंड है no fish are lions. Second क्या है, no fish are lions and all dogs are lions. तो यहाँ पे लिख लो पहले आप dogs, all dogs are lions and no fish are lions. तो यहाँ पे फिश का एक अलग से बना दो, तो इसके साथ कोई रिलेशन नहीं है। आप या तो इस तरह से भी कर सकते हो क्रॉस लगा के, थोड़ा समझना आसान हो जाए, ये इसको अलग से भी बना लो। तो इनका कोई रिलेशन नहीं है। जैसे पहले टेबल्स और चेयर में इस तरह से रिलेशन था, अगर नो दिया हो तो अलग अलग बना दो, यानी कि कोई प्रकार का रिलेशन नहीं है। क्लियर? तो फिश को अलग से लिख दिया हमने। तो कंक्लूजन क्या है, नो डॉग्स आर फिश। अब जितने कुत्ते हैं वो सभी के सभी लॉयंस हैं, अब जितने कुत्ते हैं वो सभी के सभी लायंस हैं, और लायंस और फिश में कोई रिलेशन नहीं है। सो ये तो ऑब्वियस हो गया बिल्कुल कि no dogs are fish. Clear? So ये भी वैलिड हो जाती है। सिंपल है बिल्कुल, वेन डायग्राम बनाया और इजीली सिलोगिज्म के क्वेश्चंस होने लगे। Question number 21, an article is marked for sale at rupees 275. The shopkeeper allows a discount of 5% on the marked price. His net profit is 4.5%. What did the shopkeeper pay for the article? तो आपको सिंपल इसमें क्या बताना है कि एक दुकानदार है, उसने 275 रुपए किसी आर्टिकल पे रेट उसने रख दिए। मान लो कोई आर्टिकल है, उस पे उसने 275 रुपए का रेट रख दिया और उसने उस मार्क प्राइस पे 5% का डिस्काउंट दिया। तो 275 पे 5% का डिस्काउंट कितना हो जाता है, 13.75। इसको माइनस कर देंगे 275 में से तो कितना आ जाएगा, 261.25। और उसको नेट प्रॉफिट कितना होता है इस प्राइस पे बेचने पे। अब ये देखो, ये है सेलिंग प्राइस, ये सेलिंग प्राइस है 261.25 और ये मार्क प्राइस है, और उसको नेट प्रॉफिट होता है 4.5% का। अब इन ऑप्शंस में से देखो 4.5% का जो नेट प्रॉफिट है वो आपको लगभग कौन से ऑप्शंस पे नजर आता है, 250 पे। 250 का 4.5% करोगे तो कितना आएगा, 11.25। 250 में से 11.25 को ऐड कर दो तो आ जाएगा 261.25। क्लियर? सो ए इसका क्या हो जाता है, आंसर हो गया 250 रुपीज।
तो हमें बताना था cost price of the article और the shopkeeper pay for the article is rupees 250। Question number 22, in how many years will a sum of money double itself at 12.5% per annum? मतलब मान लो कि मैंने 100 रुपए इन्वेस्ट किए, कोई एफडी की स्कीम है, तो वो 200 रुपए कितने सालों में हो जाएगी, यानी डबल कितने सालों में हो जाएगी। ब्याज की दर आपको दे रखी है 12.5%। सिंपली आपको क्या करना है, 100 को 12.5 से डिवाइड कर देना है, बस इतना सा ही खेल है इसमें। तो ये कितने पे जाएगा, बारह आठ छियानवे, आठ पाँच चालीस, यानी कि 8 ईयर्स, 8 साल में वो डबल हो जाएगी। Next question, a man travelled a distance of 60 kilometre in 7 hours, partly on the foot and the at the rate of 8 kilometer per hour and partly on the bicycle at the 16 kilometer per hour. Then the distance traveled by the foot is, मान लो 60 किलोमीटर का डिस्टेंस है, कुछ दूरी उसने, मान लो x दूरी उसने वो किससे तय की, वो की बाईसाइकिल से। कुछ दूरी उसने मान लो 60 माइनस एक्स किससे तय की, उसने ये वाली दूरी, ये वाली जो दूरी है वो तय कैसे की, बाय फुट, पैदल चल के। तो आपको बताना है distance travelled by the foot is. अब यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना है, ये डिस्टेंस लेना है, ये वाला x डिवाइडेड बाय स्पीड कितनी है 8 किलोमीटर पर आवर, सॉरी इस केस में 16 किलोमीटर पर आवर है बाईसाइकिल के केस में, और बाय फुट कितनी है 60 minus x divided by 8 kilometre per hour is equal to time, because distance upon speed time होता है। ये तो बेसिक आपको पता होगा, डिस्टेंस क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम, तो टाइम क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड हो जाएगा। क्लियर? तो यहाँ से हम एलसीएम ले लो, एलसीएम कितना आएगा, 16 आएगा, तो ये कितना आ गया टू एक्स, सॉरी एक्स आ गया, प्लस ये आ गया 120 minus two x is equal to seven. तो यहाँ से ये आ गई आपके पास माइनस एक्स की वैल्यू सोलह सात एक सौ बारह में से बीस, एक सौ बीस के माइनस का 8, यानी जो एक्स है उसकी वैल्यू कितनी आ जाती है 8 किलोमीटर, और यहाँ से बाई फुट कितनी आ जाती है 52 किलोमीटर, 60 में से 8 गए 52। क्लियर? सो उसने बाई फुट कितना ट्रेवल किया 52 किलोमीटर, ये इसका आंसर हो गया। सिंपल है बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर 24 क्या कहता है, A is thrice as good a workman as B, मतलब जो एफिशिएंसी है ए की वो कितनी है, 3 गुनी है बी से, यानी बी मान लो कोई काम अगर 1 यूनिट करता है तो ए कितना कर देता है, अब 3 गुना एफिशिएंसी है यानी कि 3 यूनिट कर देता है। ये इनमें डिफरेंस दे रखा है। So together they can do a job in 15 days, ये दोनों मिलके एक काम को 15 दिन में पूरा करते हैं इन दी 15 डेज। तो बी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा? अब देखो 4 यूनिट का काम जब दोनों मिलके करते हैं तो वो 15 दिन में खत्म करते हैं।
तो टोटल काम उन्होंने कितना किया, मान लो एक दिन में अगर 4 यूनिट किया तो उनको 15 दिन लगे, तो टोटल काम 60 यूनिट हो गया। समझे इस बात को? और एक और बी की एफिशिएंसी हमें पता है 1 यूनिट है जो कि हमने शुरुआत में मानी थी, और ए की उसकी 3 गुनी है, दैट इज 3 यूनिट। तो सिंपली 60 यूनिट को 1 से डिवाइड कर दो तो कितना आएगा, 60। यानी बी उस काम को कितने दिन में कंप्लीट करेगा, 60 डेज में। और ए उस काम को कितने दिन में कंप्लीट करेगा, ए करता 20 डेज में। 3 से डिवाइड कर देते। और दोनों ने मिलके कितने दिन में किया, दोनों ने मिलके किया 15 डेज में। क्लियर? क्वेश्चन नंबर 25 क्या कहता है, the surface area of a cube is 600 centimetre, the length of its diagonal is. अब देखो इस तरह के क्वेश्चंस बहुत ही रेयरली पूछे जाते हैं CSAT में, बट SSC CGL में मेंसुरेशन से क्वेश्चंस आते हैं, बट यूपीएससी का कोई पता नहीं, वो कभी भी कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकती है, तो हमें प्रिपेयर रहना और बिल्कुल इसको कोई डीप में पढ़ना नहीं है। मेंसुरेशन के बेसिक आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। जैसे स्क्वायर और रेक्टेंगल से तो यूपीएससी पूछ ही रही है, हो सकता है क्यूबॉइड से पूछ ले, स्फीयर से पूछ ले, सिलेंडर कौन के, बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चंस पूछ ले। जैसे कि अगर हम बात करें क्यूब की, तो यहाँ पे आपको ये क्यूब दिख रही होगी सिंपल सी, तो ये क्या हो जाती है इसकी, यहाँ से यहाँ तक एच हो जाती है, दैट इज हाइट, और ये वाला पोर्शन क्या हो जाता है बी, दैट इज ब्रेड्थ, और ये वाली चीज क्या हो जाती है, लेंथ हो जाती है। इसको लेंथ बोल दो या फिर साइड बोल दो, या तो एल से रिप्रेजेंट करो इसको या फिर ए से रिप्रेजेंट करो। क्लियर? अब हम बात कर लेते हैं कुछ फॉर्मूलाज की। तो जो क्यूब है, क्यूब है उसका वॉल्यूम क्या होता है, ए क्यूब या फिर एल क्यूब, कुछ भी लिख लो, ए क्यूब लिख लो चाहे एल क्यूब लिख लो। क्लियर? और सरफेस एरिया क्या होता है क्यूब का, क्यूब का सरफेस एरिया क्या होता है, सरफेस एरिया होता है सिक्स ए स्क्वायर। क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर या फिर सिक्स एल स्क्वायर, ये सरफेस एरिया होता है। डायगोनल क्या होता है, अगर क्यूब का डायगोनल निकालना हो तो वो क्या होता है, वो निकलता है रूट थ्री ए और रूट थ्री एल। क्लियर? तो वॉल्यूम के लिए हो गया ए क्यूब, सरफेस एरिया के लिए हो गया सिक्स ए स्क्वायर, डायगोनल के लिए हो गया रूट थ्री ए। तो यहाँ पे हमसे क्या पूछा है, सरफेस एरिया दे रखा है क्यूब का। अभी हमने देखा सरफेस एरिया क्या होता है, six A square is equal to six hundred, और हमें डायगोनल निकालना है, दैट इज हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, रूट थ्री ए की वैल्यू निकालनी है। तो हमें यहाँ से ए निकाल लेना है, उस ए को यहाँ पे पुट कर देना है तो निकल जाएगा डायगोनल। तो यहाँ पे six A square is six hundred है तो ए की वैल्यू 10 आ गई, क्योंकि ये 100 से कैंसिल हो गया और 100 की रूट क्या होती है, 10 ही तो होती है। अब इसको ए को यहाँ पे पुट कर दो तो डायगोनल कितना आ जाएगा, ten root three. So ten root three will be the right answer. Clear? Question number 26, the students in three classes are in the ratio two ratio three ratio five.
If 20 students are increased in each class, the ratio changes to 4 ratio 5 ratio 7. What is the total number in three classes before the increase? तो सिंपली आपको क्या करना है, पहले क्लास में कित-, क्या रेशियो दे रखी थी, दो रेशियो तीन रेशियो पांच। अभी चेंज कितनी हुई है, फोर रेशियो फाइव रेशियो सेवन। ये क्यों हो गई है चेंज, क्योंकि 20 स्टूडेंट्स प्लस हुए हैं, इंक्रीज हुए हैं। क्लियर। अब 2 से 4 यानी कि 2 बढ़ा, 3 से 5 यानी कि फिर से 2 बढ़ा, और 5 से 7 फिर से क्या हुआ, 2 का इंक्रीज हुआ। तो टोटल कितना हुआ, 6 का इंक्रीज हुआ जब 20 स्टूडेंट बढ़े। इसका मतलब 20 इंटू सिक्स वन ट्वेंटी। तो हमें बताना है what is the total number in 3 classes before the increase. तो बिफोर द इंक्रीज 120 माइनस 20 कर देंगे तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने थे, 100 थे। क्लियर। सो इस तरह से करना है, बिल्कुल सिंपल सा है। आपको कुछ ऐसा नहीं करना कि मान लो इतने स्टूडेंट्स थे और फिर उसको रेशियो में करना, इतना करने से बहुत ज्यादा लेंथी हो जाएगा। मैं आपको ये शॉर्ट ट्रिक्स बता रहा हूँ। इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे CSAT में, तो वही मैं लेके आ रहा हूँ, वही मैं आपको करवाऊंगा। आप इसको ध्यान से समझ लो कि कैसे उनको करना है कम समय में। नेक्स्ट है, a certain sum of money is divided among A, B, C so that for each rupee A has 100 paisa, B has 65 paisa, C has 40 paisa. If C share is rupees 8, find the sum of money. तो कुछ पैसा है उसको A B C में इस तरह से डिवाइड किया गया है कि A के पास सौ सौ पैसे का सौ सौ पैसे करके कुछ रुपए आए, B के पास पैंसठ पैंसठ पैसे करके कुछ रुपए आए और C के पास चालीस चालीस पैसे करके कुछ रुपए आए। क्लियर। तो अगर C का शेयर 8 रुपए है तो हमें बताना है टोटल सम ऑफ मनी क्या थी जो डिस्ट्रीब्यूट की गई थी। तो सिंपली आपको क्या करना है, 100 यहाँ पे दे रखा है ए का, बी का कितना दे रखा है 65 और सी का कितना दे रखा है 40। इनके आप रेशियो निकाल लो तो ये 5 पे जाएगा तो ये आ गया बीस पाँच सौ, तेरह पाँच पैंसठ और आठ पाँच चालीस। क्लियर। तो 20 रेशियो 13 रेशियो 8। तो अगर सी का जो कि 40 पैसे ईच है 8 रुपए, तो हमने रेशियो कितनी निकाली 8, यानी कि 8 पैसे पे 8 रुपए, तो कितना बढ़ रहा है, 8 पैसे पे 8 रुपए, तो कितना बढ़ रहा है, 100 टाइम्स बढ़ रहा है। 8 पैसे को 100 से मल्टीप्लाई करोगे तभी तो 8 रुपए आएगा। इसी तरह से आप सबको 100 से मल्टीप्लाई करके ऐड कर दो तो ये कितना हो जाएगा, 20 प्लस 13 प्लस 8, ये कितना आ गया आपके पास 33 एंड 7 40 एंड 1 41। सो 41 पैसा इंटू 100, तो ये कितना हो जाता है 41 रुपीज। तो कितना टोटल मनी थी, 41 रुपए।
क्लियर? क्वेश्चन नंबर 28 है, divide rupees 1540 among A B C so that A shall receive two by nine as much as B and C together and B receive thirteen by eleven of what A and C together. तो आपको रेशियो निकालनी है, 1540 की टोटल आपके पास अमाउंट है, ए बी सी में इस तरह से बांटनी है कि ए को मिले दो बटे नौ as much as B and C together. कहने का मतलब A ratio B plus C की रेशियो क्या हो जाएगी, दो रेशियो नौ। क्लियर? इसी तरह से B ratio A plus C की क्या हो जाएगी, तीन रेशियो ग्यारह, यही तो दे रखा है क्वेश्चन में। तो 1540 रुपए की जो अमाउंट है उसको हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो पहले हम ए का शेयर निकाल लेते हैं, फिर बी का निकाल लेते हैं। क्लियर? उसके बाद हम इन दोनों को जोड़ के 1540 में से माइनस करके सी का शेयर निकाल लेंगे। समझ गए इस बात को? तो यहाँ पे ए का शेयर कितना आ जाएगा, 1540 इंटू टू बाई नौ और दो ग्यारह, ये ए का शेयर आ गया। तो ये कितने पे जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह, इलेवन वन पे जाएगा, तो ये आ गया आपके four, eleven into four forty four, तो ये आ गया आपके पास one forty into two that is two hundred and eighty rupees. तो दो सौ अस्सी रुपये ये आ जाता है ए का शेयर। और बी का शेयर कितना आएगा, 1540 इंटू थ्री बाई फोर्टीन, तो 1540 को 14 से भाग करो अब, तो ये कितने पे जाएगा, ये 110 पे जाएगा, तो ये आ जाएगा आपके 330। तो बी का शेयर आ गया 330, ए का शेयर आ गया 280। अब आपको बताना है सी का कितना शेयर है, तो इन दोनों को ऐड करो, 330 प्लस 280 कितना हो जाता है, 610। इसको 1580 में से माइनस कर दो, तो ये कितना आ जाएगा, 970। क्लियर? तो ये आपके पास ए का शेयर आ गया 280, बी का शेयर आ गया 330, सी का शेयर कितना आ गया 970 रुपीज। क्लियर है? Next question number 29, the ratio between the ages of Rahim and Karim is three ratio five and the sum of their ages is 56। तो 56 उनकी एज का क्या है, सम है, रेशियो है तीन रेशियो पांच। अब 5 और 3 कितना हो गया, 8, 8 गुना 7 56, तो सात पंजा पैंतीस और सात तीन इक्कीस, यानी कि 21 किसकी उम्र हो जाती है, 21 हो गई रहीम की और 35 हो गई करीम की। So what is the ratio of their ages 7 years ago? 7 साल पहले रहीम की एज कितनी थी, 14 इयर्स, और करीम की कितनी थी 7 साल पहले, 28 और 7 35, 35 साल। तो रेशियो इनकी कितनी होगी, वन रेशियो टू।
What is the ratio of their ages 7 years ago? 1 ratio 2. Clear? Next, a reduction of 20% in the price of coffee enables a purchase to obtain 4 kg more for rupees 80. So the reduced price per kg of the coffee is, ये आपको बताना है। अब यहाँ पे देखो आप, 80 रुपए की जो कॉफी है उसमें 20% रिडक्शन हुआ है, कहने का मतलब 16 रुपए का उसमें क्या हुआ है, रिडक्शन हुआ है। जब 16 रुपए उसमें कम हुए हैं तो 4 किलो कॉफी और खरीदी गई, यानी कि 16 भाग में 4, तो एक कॉफी प्रति किलो कितनी होगी, तो कॉफी प्रति केजी कितना आ गया, 4 रुपीज पर केजी। तो हमें यही तो बताना था, the reduced price per KG of the coffee is 4 rupees. Clear? बिल्कुल इजी से हैं। यहाँ पे बस ट्रिक क्या है, यहाँ पे हैक क्या है कि आप अगर क्वेश्चंस को सही से समझ गए ना, तब आपके लिए ये सिर्फ 20 से 25 सेकंड का खेल है मैक्सिमम। अगर आपको क्वेश्चन ही नहीं समझ में आया तो फिर तो आपको कितना भी टाइम लग सकता है, समझे इस बात को। तो इसीलिए प्रैक्टिस करते रहो, जो मैं वीडियोस लेके आ रहा हूं उन्हें देखते रहो। इसी तरह के क्वेश्चंस आने वाले हैं CSAT में, बिकॉज मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर के बेसिस पे ही ये लेक्चर्स वीडियो बना रहा हूं। 8 आवर की लॉन्ग वीडियोस आपको मिल जाएगी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर की, जो मैंने बना रखी है। चैनल को विजिट करो, देखो उसे। If the difference between age of Pal and Ram is 15 years and the ratio of their ages is three ratio two, then the age of Ram is. अब यहाँ पे सिंपली आप देखो ध्यान से, मान लो 15 को हम इस, मान लो 15 को मल्टीप्लाई करते हैं 2 से, तो 15 दूनी कितना हो गया 30, 15 तीन 45 हो गया। तो डिफरेंस क्या हो गया इनकी एज के बीच में, 15 साल का हो गया, जो कि हमें दे रखा है, 15 साल का अंतर हो गया। तो हमें क्या बताना है, राम की उम्र कितनी है। अब राम की उम्र 30 साल हो गई, ये पाल की उम्र है 45 साल और राम की उम्र है 30 साल, इनकी रेशियो भी थ्री रेशियो टू हो गई। क्लियर? क्वेश्चंस देखते ही हमने गेस कर लिया। Question number 32, a man sold 2 watches at rupees 450 each. Sorry, यहाँ पे आप ये कर लेना परचेज, यहाँ पे आप परचेज कर लेना। A man purchased 2 watches at rupees 450 each. He sold one at a loss of 20% and the other at a gain of 10%. तो परचेज कितनी करता है, 450-50 रुपए की दो घड़ी करता है। एक को वो बेचता है 20% के नुकसान पर, यानी कि 90 रुपए का उसको लॉस हुआ। दूसरी को वो 10% के फायदे पे बेचता है, यानी 45 रुपए का उसको प्रॉफिट हुआ। तो आपको उसका नेट लॉस और गेन बताना है। अब यहाँ पे देखो 90 का नुकसान हो रहा है, 45 का प्रॉफिट हो रहा है, तो नेट लॉस कितना हो रहा है, नेट लॉस तो 45 रुपए का हो रहा है।
क्लियर? सो 10% का उसको क्या हुआ, लॉस हुआ। 450 का 10% ही तो होता है 45। क्लियर? इसी तरह के CSAT में क्वेश्चंस आते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 है, a sum of money at compounded interest amount to thrice itself in 3 years। मतलब चक्रवृद्धि ब्याज पे 3 गुना हो जाता है कोई अमाउंट है वो 3 साल में, 3 साल में 3 गुना। So in how many years will it be 9 times itself. अब यहाँ पे क्या है, आपको फॉर्मूला बताना चाहिए, सिंपल है, कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला याद रख लो, गलत होगा ही नहीं ये। तो यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या आ जाता है, अमाउंट जो कि इन्वेस्ट की गई है 1 प्लस रेट बटा 100, यहाँ पे आ गया टाइम, और यहाँ पे कितना इंटरेस्ट आपको मिल रहा है। तो P यहाँ पे हो गया अमाउंट अमाउंट इन्वेस्ट की गई है, और 3P क्या हो गया, हमने 3 साल में इंटरेस्ट गेन किया, तो टाइम हम यहाँ पे 3 साल लगा देते हैं। क्लियर? तो ये कितना हो जाएगा, P से P cancel, 1 plus R by hundred is equal to 3। Clear? अब हमसे ये पूछा गया है in how many years will it be 9 times itself. अब 9 गुना करना है। अब 9 गुना करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे दोनों साइड स्क्वायर कर देंगे। दोनों साइड स्क्वायर करेंगे तो ये 3 गुना 6 हो जाएगा और ये 9 हो जाएगा। समझ रहे हो इस बात को? यानी 1 प्लस आर बाई हंड्रेड, तीन गुना दो छह इज इक्वल टू नाइन, यानी 9 टाइम्स कब हो जाएगा, 6 साल में। 9 टाइम्स कितने साल में हो जाएगा, 6 साल में। 6 years will be the right answer. Clear? Question number 34, A can do a piece of work in 8 days, B in 6 days. A and B can do work on the alternate days, यानी पहले मतलब आज ए करेगा, बी उसके अगले दिन, फिर ए, फिर ए, फिर बी, फिर ए, फिर ए, फिर बी, इस तरह से। Clear? So if A begins the work, अगर ए स्टार्ट करता है then the work can be finished in how many days. अब आठ, अब ए करता है 8 दिन में, बी करता है 6 दिन में। इस केस में आप क्या करो, एलसीएम निकाल लो। 8 और 6 का एलसीएम क्या होगा, 24। कॉमन फैक्टर क्या होता है इनका, 24, यानी आठ तीन चौबीस, छह चौके चौबीस, यानी कि ए करता है 3 यूनिट पर डे, तभी 8 दिन में 24 यूनिट का काम करता है, और बी करता है 4 यूनिट पर डे, तभी 6 दिन में 24 यूनिट का काम करता है। क्लियर? अब ये ऑल्टरनेट डे वर्क करेंगे। अगर ए ने काम स्टार्ट किया तो ए ने पहले दिन 3 यूनिट किया, फिर बी ने किया 4 यूनिट, तो ये टोटल कितना हो गया, 7। तो 7 गुना 3 हो गया 21। अब गुणा में 3 है, यानी कि ए और बी ये एक हुआ ना। इसी तरह से मैं आपको अच्छे से समझा देता हूं, अगर आपको ऐसे नहीं आ रहा तो ध्यान से देखो। यहाँ पे दे रखा है if A begins the work, मान लो ए ने तीन दिन तीन यूनिट काम किया, फिर ऑल्टरनेट डे ये काम करते हैं as per the question. So B ने कितना किया, 4। इसी तरह से ए ने फिर 3, फिर बी ने 4, फिर ए ने 3, बी ने 4, फिर ए ने 3। तो ये कितना हो गया, 1 2 3 4 5 6 और 7। काम हमें कितना करना है, 24 यूनिट्स, जो कि हमने एलसीएम निकाला था। तो ये 4 और 3 7, 4 और 3 7, 4 और 3 7 21, 21 और 3 24, यानी कि 7 दिन में काम खत्म हो जाएगा अगर ए काम को स्टार्ट करता है तो। Clear. Next, the length of the train that takes 8 seconds to pass a pole when it run at a speed of 36 kilometre per hour is, तो आपको ट्रेन की लेंथ बतानी है। अब यहाँ पे सेकंड्स दे रखा है और यहाँ पे किलोमीटर पर आवर दे रखा है, तो इसको सेकंड्स में कैसे बदलोगे, 36 गुना पांच बटा अठारह, तो अठारह दूनी छत्तीस, ये आ गया 10 metre per second speed of train. Speed of train कितनी आ गई, 10 मीटर पर सेकंड। और टाइम इसको कितना लगता है to pass the pole, to pass a pole time कितना लगता है, 8 सेकंड। तो स्पीड गुना टाइम आ गया डिस्टेंस, यानी कि यहां पे लेंथ कितनी आ जाएगी ट्रेन की, 10 गुना 8 80 metre. Clear. Question number 36, a train overtakes two person who are walking in the same direction in which the train is going. समझ गए? At the rate of 2 kilometre per hour and 4 kilometre per hour. दो बंदे जा रहे हैं, एक 2 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, एक जा रहा है 4 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, और एक ट्रेन है वो इनको क्रॉस करेगी यानी कि ओवरटेक करेगी 9 और 10 सेकंड में। इस 2 किलोमीटर वाले को 9 सेकंड में कर दिया, इसको 10 सेकंड में, इस तरह से इसने ओवरटेक किया। So the length of train is, आपको लेंथ बतानी है ट्रेन की। है थोड़ा सा मजेदार, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, तो यहां पे आपको समझना ये है, पहले तो आप क्या करो, जो आदमी दो जा रहे हैं 2 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार और 4 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, उसको आप मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लो। सो 2 गुना पांच बटा अठारह, चार गुना पांच बटा अठारह, तो ये कितना आ गया ten by eighteen, which mean five by nine metre per second, और ये इसका दुगुना हो गया यानी कि ten by nine metre per second. Clear. अब ये क्या आ जाती है, स्पीड आ जाती है of 2 person, five by nine metre per second and ten by nine metre per second. Clear. अब ट्रेन की लेंथ मान लो जो हमें निकालनी है दैट इज एक्स, और उसकी स्पीड मान लो वाई है, ट्रेन की खुद की स्पीड वाई है, और 5 माइनस 9 कर दो इसमें से, क्योंकि हमने जो 2 किलोमीटर प्रति घंटे वाला ये जो पर्सन है ये जा रहा है उसकी स्पीड माइनस करेंगे। समझ रहे हो इस बात को? देखो इस तरह से जा रहा हो तो स्पीड माइनस होती है, इस तरह से आपस में आ रहे हो तो स्पीड क्या होती है, प्लस होती है। ये रिलेटिव स्पीड का फॉर्मूला होता है, अगर आपको बेसिक पता हो तो। क्लियर? अब हमें टाइम कितना दे रखा है, 9 सेकेंड, 2 किलोमीटर पर आवर के केस में, तो ये पुट कर देंगे। सिंपली हमने क्या किया, डिस्टेंस, डिस्टेंस यहाँ पे क्या है, length of train divided by relative speed which is speed of the train minus speed of the person is equal to the time, that is 9 second. Clear? इसी तरह से हम दूसरे केस में लेंगे x that is length of train divided by y which is speed of train minus 10 by 9 is equal to 10। समझ गए इस बात को? अब हमें क्या करना है, इक्वेशन को सॉल्व करना है। यहां से दो इक्वेशन बनेगी सिंपली, अब कुछ भी नहीं है, आपको इक्वेशन सॉल्व करना आता होगा। जब इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपके पास x की वैल्यू आएगी, वो होगी length of train. Clear? A cyclist travels for 1 hour, the first half at 21 kilometer per hour and the other half at 24 kilometer per hour. Find the distance traveled. तो एक, तो इस केस में आपको क्या करना होता है, इस केस में आपको एवरेज स्पीड निकालनी होती है, जिसका फॉर्मूला है two A B divided by A plus B. Clear? अब यहाँ पे 21 दे रखा है और सेकंड क्या दे रखा है, 24, यानी ए कितना है 21 और बी कितना है 24। सो 2 गुना 21 गुना में 24 डिवाइडेड बाय 21 प्लस 24, तो कितना हो गया 42 इंटू 24 डिवाइडेड बाय 45। तो यहां से आपको क्या करना है, 45 हो गया, तीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फोर्टीन थ्री ज़ा फोर्टीन थ्री ज़ा फोर्टी टू। अब यहाँ पे क्या आ गया, fourteen into eight divided by five, यहाँ पे 2 से गुणा कर दो, यहाँ पे 2 से गुणा कर दो, तो ये आ जाएगा 16 गुना में, तो यहाँ आ गया sixteen into fourteen that is one sixty and sixty four, two hundred and twenty four divided by ten which is equal to twenty two point four kilometre. So उन्होंने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया एक घंटे में, चौबीस, अ, सॉरी बाईस पॉइंट चार kilometre. Clear? Question number 38, find the length of the longest rod that can be placed in a room of 12 meter long, 9 meter broad and 8 meter high. अगर आपको रेक्टेंगल दिया हो और उसका डायगोनल निकालना हो, आपको लेंथ दे रखी है, ब्रेड्थ दे रखी है, तो आप कैसे निकालोगे, लेंथ की स्क्वायर प्लस ब्रेड्थ की स्क्वायर।
क्लियर। इसी तरह से अगर आपको ऐसा पूछा जाए कि एक कमरा है जो कि 12 मीटर लंबा है, उसकी लंबाई 12 मीटर है, 9 मीटर उसकी चौड़ाई है और 8 मीटर वो ऊंचा है, तो उसमें कितनी लंबी रोड हम रख सकते हैं। तो लंबी रोड कैसे रखी जाएगी, डायगोनली प्लेस करेंगे इस तरह से कमरे में, तभी तो रोड को रखा जाएगा। क्लियर। सो इस केस में हम क्या करेंगे, तीनों की तीनों जो मेजरमेंट दे रखी है उनका स्क्वायर करके ऐड करके रूट कर देंगे, तो वो डायगोनल की लेंथ आ जाएगी, यानी कि जो रोड है उसकी लेंथ आ जाएगी। तो ये कितना हो गया, 144 प्लस 81 प्लस 64, ये आपके पास आ जाएगा 144 प्लस 64 कितना हो गया, 208 प्लस 81 हो गया आपके पास 289। तो 289 किस किसकी स्क्वायर होती है, 17 की। क्लियर। तो आंसर क्या आ गया इसका, 17, 17 metre. So the length of the longest road is 17 meter that can be placed in a room of 12 meter long, 9 meter broad and 8 meter high. Question number 39, बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है। इसमें आपको क्या दे रखा है, in a shower 5 centimetre of rain falls, एक शावर हो रही है, 5 सेंटीमीटर की रेनफॉल हो रही है। The volume of water that falls on 1.5 hectares of ground is, 1 hectare की आपको मेजरमेंट दे रखी है 10,000 स्क्वायर मीटर। क्लियर। तो यहाँ पे पहले आप क्या करो, जो 1.5 हेक्टेयर की मान लो आपके पास खेत है या ग्राउंड है, उसको स्क्वायर मीटर में चेंज कर लो। 10,000 जो कि आपके पास वैल्यू दे रखी है, तो ये कितना आ गया, 15,000 स्क्वायर मीटर। ये आपके पास ग्राउंड का एरिया आ गया। और शावर कितनी आपको दे रखी है, 5 सेंटीमीटर दे रखी है, डिवाइडेड बाय 100 हमने क्यों किया, मीटर में चेंज करने के लिए, तो आ गया 1/20 मीटर। अब आपको वॉल्यूम बताना है वाटर का that fall on the ground, तो सिंपली इन दोनों को गुणा कर दो, एरिया और जो ये शॉवर हो रही है उसको। क्लियर। सो 15,000 इंटू 1/20 कितना आ गया, 750 क्यूबिक मीटर। कितना इजी सा है, बिल्कुल दिखने में हार्ड लग रहा है, है बहुत ही इजी। क्लियर। अब आ जाओ थोड़ा सा पजल से रिलेटेड क्वेश्चन कर लेते हैं। तो आपके पास क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन ये दे रखा है, 6 persons A B C D E and F are to be allotted a room in a hotel. There are 6 rooms numbered 601, 02, 03, 04, 05, 6 from left to right, and one person is to be allotted one room. Moreover, A cannot be in a room immediately to the left or immediately to the right of that of B. यानी कि एक ही पोजीशन बी के ना तो इस तरह से हो सकती और ना ही ऐसे हो सकती, ना ही इमीडिएटली लेफ्ट हो सकती और ना ही राइट हो सकती, एक ही पोजीशन बी के। कहने का मतलब बी अगर मान लो 603 नंबर कमरे में है ना, तो ए ना तो 602 में होगा और ना ही 604 में होगा, ए यहाँ पे नहीं होगा। ये तो है पहली कंडीशन। क्लियर।
सेकंड दे रखा है C must be in a room immediately to the left of D's room, यानी कि डी का रूम अगर यहां पर है तो सी यहां पे होगा ही होगा। कहने का मतलब अगर डी मान लो 603 नंबर रूम में है तो सी जरूरी है 602 में ही होना चाहिए। अगर डी 604 में है तो सी 603 में ही होगा as per the given condition. तो ये होगी कंडीशन नंबर सेकंड। थर्ड है F can not be in a room number 606, F 606 में नहीं होगा, ये तीसरी कंडीशन दे रखी है। अब हमें बताना है who among the following can not be in room number 601। 601 में कौन नहीं हो सकता। अब लेफ्ट टू राइट है, यानी 601 और इस तरह से चल के 606 तक, क्लियर, लेफ्ट टू राइट है। तो 601 में कौन नहीं हो सकता, बी, ए, सी और डी में से। थोड़ा सा ध्यान लगा के सोचो, डी नहीं हो सकता। डी क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि अगर मान लो डी 601 में हम रख देंगे तो कमरे तो 601 से ही स्टार्ट हो रहे हैं, तो इसके लिए क्या होगा, लेफ्ट में इसके सी आना चाहिए। अब 600 नंबर तो कमरा है ही नहीं, इसका मतलब डी 601 में नहीं हो सकता। हाँ डी 602 में जरूर हो सकता है, 603, 604, 605, 606 इस तरह से हो सकता है, बट 601 में नहीं हो सकता, क्योंकि फिर सी को 600 में होना पड़ेगा और नंबर 600 कमरा हमें नहीं दे रखा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी। क्लियर। नेक्स्ट है if D is in the room number 603 then C should be in which room. अगर डी अभी हमने देखा 603 में है तो सी 602 में होगा, तो 602 ए वाले में है, बिल्कुल इजी है। फिर है if A is allotted room number 605 then who must be in room number 606। अगर ए को 605 मिला है तो 606 में कौन होगा? अब देखो 606 में एफ तो हो नहीं सकता क्योंकि हमें पहले ही दे रखा है एफ 606 नंबर में नहीं होगा। सेकंड, क्या डी हो सकता है 606 में? डी हो सकता है 606 में, बट अगर डी 606 में होगा तो सी 605 में होना चाहिए, बट 605 में तो उसने बता दिया कि ए बैठा है, समझे इस बात को, तो डी भी नहीं हो सकता और सी तो होगा ही नहीं। क्लियर। तो एफ नहीं हो सकता, डी नहीं हो सकता, सी नहीं हो सकता और ए 605 में बैठा है तो ए तो होगा ही नहीं। अब बचेगा सिर्फ और सिर्फ बी और ई में से कोई एक। अभी हमने स्टार्टिंग वाली कंडीशन देखी कि बी के अगल बगल में नहीं बैठा ई, ना तो इमीडिएटली लेफ्ट में है और ना ही इमीडिएट राइट में है। तो कहने का मतलब अगर ए 605 में ऐसे बैठा है तो 606 में ना तो बी हो सकता और ना ही बी 604 में हो सकता, तो पॉसिबल आंसर क्या होगा, E. Clear. Next question number 43, यहाँ पे आपको असर्शन और रीजनिंग दे रखी है, आपको बताना है कि कौन सा करेक्ट है। So pipes carrying water often burst in the cold countries during severe winter.
Water expand on freezing, ये रीजन दे रखा है। तो यहाँ पे आपको असर्शन क्या दे रखा है कि जब ठंड, जो ठंडे देश हैं, अब जो ठंडे देश हैं जैसे मान लो नॉर्वे कंट्री है, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज होती है, ठंडी होती है। अब यहाँ पे और सीवियर विंटर अगर हो तो पाइप यहाँ पे फट जाती है, because water expand on freezing. जब फ्रीज होता है वाटर ठंडा होने लगता है तो वो एक्सपेंड करता है। तो बिल्कुल ठीक है, both A and R are true and R is the correct explanation of A. तो इसका आंसर आ जाएगा A. Clear. Question number 44, Tamil Nadu gets most of the rainfalls in winter. सर्दियों में तमिलनाडु के तट पर कोस्टल एरिया पे या फिर तमिलनाडु स्टेट में बारिश होती है बहुत ज्यादा। रीजन इसका ये है कि Tamil Nadu gets rainfall from retreating monsoon. जब मानसून रिट्रीट कर रहा होता है, यानी कि यहाँ पे बात हो रही है नॉर्थ ईस्ट मानसून की, जब मानसून रिट्रीट कर रहा होता है तब यहाँ पे बहुत ज्यादा बारिश होती है। बिल्कुल फैक्ट है ये तो। geography में आप पढ़ोगे साउथ वेस्ट मानसून चलता है और जब वापस रिट्रीट करता है नॉर्थ ईस्ट मानसून जिसको हम बोलते हैं, तो तमिलनाडु पे बहुत बारिश होती है कोस्टल एरिया पे। सो दोनों के दोनों करेक्ट है और एक्सप्लेनेशन भी सही है। सो इसका आंसर भी ए होगा। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 45 सिलोगिज्म से है। ऑल शेयर्स आर डिबेंचर्स, ये शेयर्स हैं, ऑल शेयर्स आर डिबेंचर्स, तो ये डिबेंचर्स इस तरह से लिख लो। Clear. No debenture is equity, no debenture is equity, no debenture is equity. तो आपको ये बताना है no equity is a share, some debentures are share, no share is equity. अब यहाँ पे क्लियरली देख, अब यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि जितने भी शेयर्स हैं वो सभी के सभी डिबेंचर्स हैं और कोई भी डिबेंचर्स इक्विटी नहीं है। तो ये बिल्कुल श्योर हो गया कि कोई भी शेयर इक्विटी नहीं हो सकता, that no share is equity. Clear. तो थर्ड तो बिल्कुल सही है। And no equity is a share, एक ही बात, no share is equity, no equity is a share, बिल्कुल सही। If 1 and 3 is correct तो ऑप्शंस में से हम चूज कर सकते हैं बिल्कुल easily D all follows, some debentures are shares. अगर जितने अगर शेयर्स हैं वो सारे के सारे डिबेंचर्स हैं तो ये तो ऑब्वियस सी बात है कि कुछ डिबेंचर्स तो शेयर्स होंगे ही होंगे। क्लियर है। Some mens are educated, educated persons prefer small families. Clear. So all the small families are educated. Conclusion ये है कि all small families are educated, ऐसा जरूरी नहीं है।
हाँ, ये जरूरी है कि जो एजुकेटेड पर्सन है वो प्रेफर करते हैं कि न्यूक्लियर फैमिलीज या स्मॉल फैमिलीज होनी चाहिए, but all small families are educated, ऐसा तो नहीं दे रखा इसमें। क्लियर? सो ये नहीं हो सकता। फिर है some man prefer small families, some man are educated and educated person prefer small families, so it is very crystal clear is that, so ये बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है कि some man prefer small families. Clear? So इसका क्या होगा, ओनली टू फॉलोज। बहुत ही इजी होते हैं। In a certain code L B P means lilies are blue, sick he means yellow flower, P mit he means flowers are beautiful. ये कोड दे रखा है, तो आपको बताना है yellow written, yellow written in this code, yellow को किस कोड में लिखा जाएगा। तो यहाँ पे आप ये देखो, यहाँ पे है येलो फ्लावर जिसके लिए सिक और ही का यूज किया गया है। अब फ्लावर्स देखो कहां पर है, फ्लावर्स यहाँ पे है, पी मिट ही, that is flowers are beautiful. अब पी मिट ही फ्लावर्स आर ब्यूटीफुल और सिक ही येलो फ्लावर, तो दोनों में कॉमन क्या है, ही है, एच ई ई, ये दोनों में कॉमन है, यानी फ्लावर के लिए H E E E, H double E हो गया, तो बचा क्या, एस आई के सिक, इसका क्या हो गया, येलो हो गया। क्लियर? सो येलो किस कोड में लिखा गया है, sick. B will be the right answer. Next, how is lilies written in that code. अब लिलीज के लिए देखो सिर्फ एक ही दे रखा है, अब ना तो लिलीज में यहाँ पे दे रखा ना कुछ यहाँ पे रिलेशन दे रखी, तो कैन नॉट बी डिटरमाइंड। आप इजीली इसको कर सकते हो, आप वैसे भी चेक कर लेना, अलग-अलग कोड निकालना, आप देखोगे लिलीज के दो पॉसिबल कोड होते हैं, तो इसलिए हम इसको क्लियरली डिटरमाइन नहीं कर सकते। Clear? Next, the difference between a two digit number and the number obtained by interchanging the two digit is 63। तो यहाँ पे मान लो कोई दो डिजिट नंबर है, टेन एक्स प्लस वाई है, ये दो डिजिट कोई नंबर मान लिया हमने। जब इसको हम उल्टा कर देते हैं, इंटरचेंज कर देते हैं, यानी कि टेन वाई प्लस एक्स कर दिया, तो जो डिफरेंस आता है वो 63 का आता है। कहने का मतलब ten x plus y minus ten y plus x is equal to 63, which is nine x minus nine y is equal to 63। तो एक्स माइनस वाई कितना आ गया, सेवन आ गया, नौ सात तिरसठ। क्लियर? यानी डिफरेंस है सो सात आ जाता है। अब जीरो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ और नौ, इसमें डिफरेंस देखो सात कब आएगा, जब नौ में से दो जाएंगे, जब आठ में से एक जाएगा, सात में से जीरो जाएगा, और इन सब में तो आएगा नहीं। समझ रहे हो इस बात को? तो जो सत्तर है उसमें से सात माइनस करोगे तब भी तिरसठ आएगा, बानवे में से उनतीस माइनस करोगे तब भी तिरसठ आएगा, इक्यासी में से अठारह माइनस करोगे तब भी तिरसठ आएगा।
तो तीन तीन वैल्यूज आ रही है। तो ऑप्शंस में अगर आपके पास दो तीन वैल्यूज दे रखी हो तो उसको मार्क करना इस तरह की। अगर एक ही वैल्यू दे रखी हो, जैसे ऑप्शन में आपको दे दिया, एक दे दी उनतीस, एक नाइन्टी टू दे दिया, एक आपको कुछ भी अलग नंबर दे दिया जैसे 45 दे दिया, और डी में आपको दे दिया कैन नॉट बी डिटरमाइंड, तो आप आंसर क्या करोगे, can not be determined, because इसके तीन पॉसिबल आंसर आ रहे हैं। क्लियर? आपको रॉन्ग नंबर सीरीज बतानी है, मतलब एक नंबर सीरीज दे रखी है, आपको बताना है इसमें से रॉन्ग नंबर कौन सा है। Eight नौ twenty, sixty three, one ninety two, one two eight five, double seven one six. Try करो, सोचो कि किस तरह से सीरीज को अरेंज किया गया है इसमें। तो यहाँ पे देखो आठ गुना एक प्लस एक नौ, फिर नौ गुना में दो प्लस दो, नौ दूनी अठारह और दो बीस, फिर बीस गुना तीन प्लस तीन, बीस तीन साठ और तीन तिरसठ, यानी कि जिससे मल्टीप्लाई हो रही है उसी से ऐड हो रहा है, जिससे मल्टीप्लाई हो रहा है उसी से ऐड हो रहा है, जिससे मल्टीप्लाई हो रहा है उसी से ऐड हो रहा है, और हर एक सक्सेसिव नंबर सीरीज में और हर एक सक्सेसिव नंबर में एक ऐड हो रहा है, वन ऐड हो रहा है। क्लियर? सो इसी तरह से जब ये 63 है, इसको क्या होगा, 63 इंटू फोर प्लस फोर होना चाहिए, विच इज 256, बट यहाँ पे 192 है, यानी कि एक सौ बानवे रॉन्ग नंबर है। क्लियर? तो एक सौ बानवे की जगह क्या होना चाहिए था, 256 होना चाहिए था। तो 256 को जब आप मल्टीप्लाई करोगे, 256 को जब आप, तो 256 को आप जब मल्टीप्लाई करोगे 5 से प्लस 5 जोड़ोगे तो 1285 आएगा। 1285 को जब आप 6 से गुना करके 6 जोड़ोगे तो 7716 आएगा। क्लियर? तो 192 is wrong number, answer will be 192। Clear? A invest rupees 4000 for 1 year in a business, how much B should invest in order that the profit after 1 year may be divided into the ratio of 2 ratio 3। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, 4000 को 12 से मल्टीप्लाई करना है, कितना आ जाएगा 48,000, और रेशियो कितनी दे रखी है ए रेशियो बी की, ये आपको दे रखी है दो रेशियो तीन। 48 को आप 2 से डिवाइड करो तो कितना आ जाएगा 24,000। इसको आप 3 से मल्टीप्लाई करो तो कितना आ जाएगा 72,000। तो इतना एक साल में बी ने इन्वेस्ट किया है, तो हमें मंथ की निकालनी है तो 12 से डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा 6,000 पर मंथ। सो बी की इन्वेस्टमेंट कितनी है 6,000। आप सिंपली इसको ऐसे भी कर सकते हो, 4,000 को 2 से डिवाइड करो तो आएगा 2,000, 2,000 को डायरेक्ट 3 से मल्टीप्लाई करो तो 6,000 आएगा। Clear? Question number 52, due to increase of 40% in the price of a radio selling is reduced 60%। जब 40% का मुन-, अ, रेट बढ़ जाता है रेडियो का, तो 60% की उसकी जो सेलिंग है, मतलब पहले दुकानदार जितना बेचता था उसका 60% कम अब वो बिक रहा है। Then how much percentage increase और decrease will be in the income. तो जो शॉपकीपर है उसकी इनकम में कितना डिक्रीज और इंक्रीज होगा। तो यहाँ पे मान के चलो 100 रेडियो वो पहले बेचता था, एक रेडियो की कीमत थी मान लो सौ रुपए, तो कितना हो गया टेन थाउजेंड। बट चालीस परसेंट रेट बढ़ गया, यानी कि रेडियो है उसकी कीमत कितनी हो गई, उसकी कीमत हो जाती है one forty rupees. Forty percent increment हुआ, बट जो सेल, बट जो सेल है वो क्या हो गई, साठ परसेंट गिर गई। अब सौ की साठ परसेंट गिरेगी तो कितना गिर गया, यानी कि पहले जब सौ बिकते थे अब कितने बिकने लगे, सिर्फ चालीस रेडियो बिकने लगे। क्लियर? तो ये टोटल कितना हो गया, fourteen into four, five thousand six hundred. अब इनके बीच में आप डिफरेंस निकाल लेंगे, इनके बीच में डिफरेंस जो आएगा वो आएगा फोर्टी फोर हंड्रेड का। क्लियर? सो कितना डिक्रीज हुआ उसकी इनकम में, फोर्टी फोर परसेंट का उसकी इनकम में क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। क्लियर? क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री है, a shopkeeper bought fifteen KG rice at the rate of nine point five zero per KG and twenty five KG rice at the rate of seven point two five per KG. He sold the mixture of both types of rice at the rate of ten rupees fifty ten point five zero per kg. In this transaction his profit is. देखो बहुत ही सिंपल सा है, आपको कुछ नहीं करना, बस गुना करके थोड़ा सा जोड़ घटा करना है, इतना सा ही काम है। बस यहाँ पे पॉइंट में दे दी वैल्यू, तब ये थोड़ा सा आपको हार्ड दिख रहा होगा। तो आपको जब भी आप मल्टीप्लाई करो इस तरह से, अब जैसे आपको मान लो पच्चीस को सात पॉइंट पच्चीस से मल्टीप्लाई करनी है तो कैसे करोगे विदाउट कैलकुलेटर? ऐसे मत करने बैठना, सात सौ पच्चीस को पच्चीस से मल्टीप्लाई किया फिर उसको हंड्रेड से डिवाइड किया, ऐसे तो आप पूरा दिन लगा दोगे। इस तरह से मल्टीप्लाई करोगे। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देखो पच्चीस को सात से गुना करो कितना आएगा वन सेवेंटी फाइव। फिर पच्चीस को जब पॉइंट पच्चीस से गुना करोगे यानी पच्चीस पच्चीस की स्क्वायर क्या होती है छह सौ पच्चीस होती है, तो सिक्स पॉइंट टू फाइव आ गया। तो ये कितना आ गया आपके पास one hundred eighty one point two five. तो पच्चीस और सवा सात की गुना यही होती है, इस तरह से करना। क्लियर? अब पंद्रह किलो को हम नौ पॉइंट पाँच जीरो से गुना करेंगे तो पंद्रह नहीं में पंद्रह गुना नौ कितना होता है एक सौ पैंतीस, और पंद्रह गुना पांच कितना होता है पचहत्तर। तो ये कितना आ गया एक सौ बयालीस पॉइंट पचास। एक सौ बयालीस पॉइंट पचास और एक सौ इक्यासी पॉइंट पच्चीस को ऐड कर दो तो ये कितना आ जाएगा three hundred twenty three point seven five. Clear? अब जो मिक्सचर है पच्चीस केजी राइस का और पंद्रह केजी राइस, इन दोनों को मिक्स कर दिया, ये अलग अलग रेट के हैं, तो पच्चीस और पंद्रह कितने हुए चालीस हुए। इसको उसने दस पॉइंट पचास पर बेचा, यानी कि 400 और पांच चौक 20, कितना हो गया ये 420। अब हमें 420 में से 420 को हमें क्या करना है, इसमें से 323.75 माइनस कर देना है, तो ये आ गया 25 और ये आपके पास कितना आ गया 96। क्लियर? सो 96.25 क्या हो जाएगा, उसको नेट प्रॉफिट होगा। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर 54 है, in a fort there is provision for 40 days for 275 persons. If after 16 days 120 persons leave the fort, for how many more days provision will last? Try करो, इसे करो। 40 दिन का प्रोविजन था 275 लोगों के लिए और 16 दिन के बाद 125 लोग चले जाते हैं। अब हमें बताना है कितने दिन का प्रोविजन बाकी रह गया, मतलब कितने दिन तक आगे वो चलेगा। क्लियर? तो 40 में से 16 गए 24 दिन, तो 275 पर्सन का 24 का डिवाइडेड बाय चले कितने गए, 275 में से 125 गए 150। बिल्कुल सिंपल सा है। ये कितना आ जाएगा 44। क्वेश्चन नंबर 55 है, Kamal mixes 80 kg sugar worth rupees 6.75 per kg with 120 kg sugar worth of rupees 8 per kg. At what rate should he sell the mixture to gain 20%? बहुत ही सिंपल है। 80 किलो की शुगर और उसने 6.75 जिसका रेट कितना है 6.75 पर केजी और 120 की और 120 किलोग्राम शुगर जिसका रेट है 8 पर केजी उसको मिक्स कर देता है। अब उसको उसको बेचना है 20% के प्रॉफिट पे, तो 8 को 80 को 6.75 से गुना करो, ये कितना आ गया 480 और 75 गुना 8 कितना होता है, 7 गुना 8 56 और 8 और 5 40, 60, विच इज 540 रुपीज। ये तो इसकी आ गई। अब 120 को हम 8 से गुना करेंगे तो 12 गुना 8 960, तो ये आ गया आपके पास 1500 रुपीज। अब इसको 20% का प्रॉफिट चाहिए। कितना प्रॉफिट चाहिए? 20% का। 1500 पे 20% कितना होता है? 1500 का 20% हो गया आपके 300 रुपए। तो उसको कितने में सेल करना है? उसको 1800 में। और टोटल क्वांटिटी कितनी है? 80 और 120 200 है। क्लियर? तो उसको कितने रुपए पे बेचना पड़ेगा? 200 को 1800 से, 1800 को 200 से भाग कर दो, आंसर आ जाएगा 9 रुपीज पर केजी। बिल्कुल सिंपल सा है। Next, ABC employed to do a piece of work for rupees 529, उनको 529 रुपए मिलने हैं। A and B together are supposed to do 19 by 23 of the work, what would C be paid? 19/23 काम ए और बी ने कर दिया, तो सी को कितना रुपया मिलेगा आपको ये बताना है। अब देखो ए और बी ने 19/23 वर्क कर दिया, तो सी का कितना काम रह गया, इसको एक में से माइनस कर दो, तो ये कितना आ जाएगा 4/23।
अब इसको आप क्या करना है, 529 से मल्टीप्लाई कर दो तो उतना अमाउंट है वो सी को मिल जाएगा। तो ये कितना आएगा, 23 की स्क्वायर क्या होती है, 529, 23 into 4, 80 plus 12, uh, 12, that is 92 rupees. तो सी को कितना मिलेगा, 92 रुपीज। क्वेश्चन नंबर 57 है, a train 100 metres in length passes a milestone in 10 seconds and another train of the same length traveling in opposite direction in 8 seconds, the speed of this train in the kilometer, जो स्पीड है सेकंड ट्रेन की इन किलोमीटर पर आवर इज। तो एक ट्रेन है 100 मीटर लंबी जो कि एक कोई दूरी को 10 सेकंड में क्रॉस करती है, और दूसरी ट्रेन जो कि अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब एक ट्रेन इस तरह से आ रही है तो दूसरी ट्रेन कैसे आ रही है, इस तरह से अपोजिट डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में ऐसे होगी। उस केस में जो रिलेटिव स्पीड होगी वो किस तरह से निकालते हैं, माइनस करके, और इस तरह से जब अपोजिट डायरेक्शन में आए ट्रेन तो रिलेटिव स्पीड किस तरह से निकालते हैं, ऐड करके। ये मैंने कल आपको लेक्चर वीडियो में बताया था। क्लियर? सो इस तरह से दूसरी ट्रेन आ रही है, इसको ये जो ट्रेन है 100 मीटर वाली 8 सेकंड में ऐसे क्रॉस कर जाएगी। तो आपको दूसरी ट्रेन की स्पीड बतानी है। बहुत ही सिंपल सा है। अब यहाँ पे देखो 100 मीटर है और 10 सेकंड का एक माइलस्टोन कुछ दूरी तय करती है, तो ये वैल्यू इसलिए दे रखी है ताकि हम इसकी स्पीड निकाल लें। तो पहली ट्रेन की स्पीड क्या होगी, 100 को 10 से भाग कर दो, 10 मीटर पर सेकंड। ये तो पहले वाली ट्रेन की स्पीड आ गई, कितना आ गया, 10 मीटर पर सेकंड। अब दूरी कितनी है, 100 मीटर, तो खुद इसने पास, पास की, 100 मीटर तो खुद इसने क्रॉस किया और दूसरी ट्रेन को 8 सेकंड में क्रॉस किया, दूसरी ट्रेन की लंबाई भी सेम लेंथ उतनी ही है 100 मीटर। तो टोटल इसने डिस्टेंस कितना किया, 100 और 100 200। तो ये तो हो गया उसकी टोटल डिस्टेंस। अब डिस्टेंस अपॉन स्पीड करते हैं। अब स्पीड कैसी होगी, रिलेटिव होगी। तो x मान लो दूसरी ट्रेन की जो हमें निकालनी है, और पहली ट्रेन की हमने निकाली 10 मीटर प्रति सेकंड, और टाइम कितना दिया है 8 सेकंड, बिकॉज वो कितने सेकंड में इसको क्रॉस कर देती है, 8 सेकंड में। क्लियर? तो ये आ जाएगा 200 is equal to eight x plus eighty, तो एक सौ बीस इज इक्वल टू एट एक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, 15 आ गई। एक्स की वैल्यू 15 मीटर पर सेकंड आ गई। अब हमें पूछा है किलोमीटर पर आवर में। जब मीटर पर सेकंड में चेंज करते हैं, मीटर पर सेकंड में चेंज करते हैं तो फाइव बाई एटीन किया जाता है। अगर मीटर पर सेकंड दिया हो और किलोमीटर पर आवर में चेंज करना हो तो एटीन बाई फाइव करते हैं, बिल्कुल उसका उल्टा। क्लियर? तो 15 दे रखा है तो एटीन बाई फाइव करेंगे ताकि हम इसको किलोमीटर पर आवर में चेंज करें। तो ये कितना आ गया, 54 किलोमीटर पर आवर। ये सेकंड ट्रेन की स्पीड हो जाती है। Question number 58, a train 600 metre long is running at 72 kilometre per hour.
72 kilometre per hour. If it crosses a tunnel in 1 minute the length of the tunnel is, अब देखो यहाँ पे यूनिट चेंज की गई है, टाइम को मिनट में दे दिया, स्पीड को किलोमीटर पर आवर में दे दिया। अगेन 72 इंटू फाइव बाई एटीन करेंगे तो ये आ गया 20 मीटर पर सेकेंड, स्पीड होगी इसकी 20 मीटर पर सेकेंड। अब 600 मीटर लंबी ट्रेन है, वो एक टनल को एक मिनट में क्या करती है, क्रॉस करती है। स्पीड उसकी है 20 मीटर पर सेकेंड, स्पीड क्या है 20 मीटर पर सेकेंड, और टनल को क्रॉस करती है एक मिनट में, तो एक मिनट में 60 सेकेंड होते हैं। तो ये टाइम है और ये स्पीड है, इसको मल्टीप्लाई कर दो, डिस्टेंस आ जाएगा, दैट इज 1200 मीटर, 60 गुना 20 1200 मीटर। तो जो टनल है, टनल है उसको वो ट्रेन क्या करेगी, क्रॉस करेगी इस तरह से, तो ये 1200 मीटर का उसने टोटल दूरी तय की। तो हमें बताना है टनल की लेंथ कितनी है। अब 600 मीटर उसकी खुद की है और 1200 मीटर उसने एक मिनट में तय किया, तो 1200 में से 600 माइनस कर दो तो ट्रेन की लेंथ आ जाएगी 600 मीटर। बहुत इजी है। 59, आपको एक सीरीज दे रखी है, इस तरह से दो सीरीज है, ये क्वेश्चन नंबर 59 है और ये है 60। क्लियर? आपको रॉन्ग नंबर बताना है इनमें से, सीरीज को रीड करो अच्छे से और देखो इनमें से कौन सा रॉन्ग नंबर आपको दिख रहा है। तो यहाँ पे देखो 64 को 44 में से माइनस करो, कितना आएगा 20। 44 को 27 में से माइनस करो तो कितना आएगा 17। 27 में से अब आप, अब ये यहाँ पे देखो 3 का डिफरेंस है ना, सिमिलरली यहाँ पे आप क्या करो, 3 का डिफरेंस यानी कि 14 को माइनस करो, 27 में से 14 को माइनस करो तो 13 आएगा, और फिर 13 में से 11 को माइनस करो, 3 का डिफरेंस तो 2 आएगा। कहने का मतलब जो 20 है इसकी जगह क्या होना चाहिए था, इसकी जगह होना चाहिए था 13। तो इस पर जो रॉन्ग नंबर है वो कौन सा है, 20 है। देखो जब आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे तब आप इजीली इसको कैच कर लोगे, इनमें कोई दिमाग लगाने वाली बात नहीं है, बस प्रैक्टिस की बात है। जितनी आप ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी आपकी कैचिंग पावर बनेगी, और जितना जल्दी आप कैच कर लोगे कि क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है सीरीज में, तो रॉन्ग नंबर आराम से आपको पकड़ में आ जाएगा। क्लियर? क्वेश्चन नंबर 60 है, 1 4 9 15 25 36 49। अब देखो प्रैक्टिस की उसको इजीली दिख जाएगा आराम से कि 1 4 9 15 25 36 और 49 क्या है, ये कहीं ना कहीं स्क्वायर है, ये 1 की स्क्वायर है, ये 2 की स्क्वायर है, ये 3 की स्क्वायर है। अब ये 15 है, यहाँ पे 4 की स्क्वायर होनी थी 16, बट यहाँ पे दे दिया 15। ये तो सही है 5 की स्क्वायर, ये 6 की स्क्वायर सही है, ये 7 की स्क्वायर सही है। क्लियर? तो यहाँ पे रॉन्ग नंबर कौन सा है, 15 है।
अब आपके पास क्वेश्चन आता है पजल का। यूपीएससी ने ऐसे क्वेश्चंस पूछने बंद कर दिए हैं अब, मतलब बहुत ज्यादा कम कर दिए हैं, पहले काफी आते थे। तो ऐसा कुछ सिलेबस डिफाइंड तो नहीं है, तो इसलिए हमें करना जरूरी है। क्या पता इस बार पूछ ले पजल से क्वेश्चंस अच्छा खासा। तो ये आपको एक पजल दे रखी है, 6 फ्रेंड्स हैं, A B C D E F work in different companies, namely Pentagon, Risotto, Quake, Sail, Mind Steel and Udayagiri, and each wears company sponsored different colours vest, blue, green, pink, yellow, purple, red, though not in the same order. Clear? अब आपको यहाँ पे एक दे रखा है किस तरह से किसने क्या पहन रखा है, कौन सी कंपनी की है। तो इस केस में आपको क्या करना है, पहले देख लो क्या क्या आपको दे रखा है। यहाँ पे आपको फ्रेंड्स दे रखे हैं, 6 फ्रेंड्स, फिर आपको कंपनीज दे रखी है, उसके बाद आपको कलर्स दे रखे हैं। तीन चीजें ही तो दे रखी है। तो इस तरह से एक चार्ट बना लो, कंपनीज का, कलर्स का एंड फ्रेंड्स का। Clear? Companies, colours and friends, इस तरह से एक चार्ट बना लो। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, कंडीशंस लगाते जाओ। So the one wearing the blue vest work in SAIL and the one wearing a green vest work in Pentagon. So जिसने ग्रीन कलर की पहन रखी है वो कहाँ पे काम करता है, पेंटागन में, और जिसने ब्लू कलर की पहन रखी है वो कहाँ पे काम करता है, वो करता है सेल में। तो पहला तो हुआ complete. Second, F does not work in Risotto और माइंड स्टील। अब यहाँ पे पहले आप कंपनी लिख लो, पहले पेंटागन है, सेल है, Quake, Risotto, Mind Steel and Udayagiri. Quake, Risotto, Mind Steel और उदयगिरी। तो ये कंपनी कितनी होगी, 1 2 3 4 5 और 6। सेकंड क्या दे रखा है, F does not work in Risotto और माइंड स्टील। एफ ना तो यहां काम करता और ना ही माइंड स्टील यहाँ पे काम करता, तो ये सेकंड भी हुआ। A wears pink vest work in Quake. A जो है वो पिंक वेस्ट पहनता है, कौन सी, पिंक, और क्वेक में काम करता है, यानी कि एक तो हो गया हमारा कंप्लीट, ये वाला ब्लॉक हमारा कंप्लीट हो गया। फिर है D does not work in Mind Steel and purple colour vest sponsored by Risotto. Purple colour vest इसके पास है और डी भी माइंड स्टील में काम नहीं करता, माइंड स्टील में डी भी काम नहीं करता। E works in Udayagiri, neither D nor B work in SAIL. SAIL में ना ही डी काम करता और ना ही बी करता, एंड जो ई है वर्क्स इन उदयगिरी। ई कहां पर काम करता है, उदयगिरी में, तो ई का हो गया। Mind Stealer does not sponsor purple और येलो कलर।
Mind Stealer does not sponsor purple और येलो कलर। अब चार कलर आ गए, माइंड स्टील पर्पल नहीं करता, बिल्कुल ठीक बात है, बिकॉज ये रिसोटो की है, और ये येलो भी नहीं करता, तो येलो पॉसिबली कहां पर आएगा, उदयगिरी में आएगा। अब बचा एक कलर दैट इज रेड, तो वो माइंड स्टील का हो गया। तो कलर तो अरेंज हो गए सबके, clear. And C work in the Pentagon, और यहाँ पे क्या दे रखा है लास्ट बात, सी कहाँ पे काम करता है, पेंटागन में। अब ए, अब ये वाला भी अरेंज हो गया अच्छे से, और उदयगिरी वाला भी हो गया, बचे तीन, सेल, रिसोटो और माइंड स्टील। अब ए आ गया, सी आ गया, ई आ गया, बचा क्या, बी, डी एंड एफ। अब यहाँ पे बी भी नहीं है, डी भी नहीं है, तो यहाँ पे सेल में कौन सा होगा, एफ होगा, क्लियर। अब इन दोनों में एफ नहीं है, अब माइंड स्टील में एफ नहीं है, डी नहीं है, तो यहाँ पे कौन सा होगा, बी होगा। ए बी सी, अब बचा कौन सा, सिर्फ और सिर्फ डी, डी ई एफ हो गए अरेंज। अरेंज होते ही अब कितने भी क्वेश्चंस आए इससे रिलेटेड वो आपके सही ही जाने हैं। जैसे कि the vest worn by B is of colour, B की कौन सी वेस्ट है भैया, बी की बता दो आप, रेड है, तो इसका आंसर क्या होगा, रेड हो जाएगा। Who is the Mind Stealer employ, Mind Stealer employ कौन सा है, माइंड स्टीलर एम्प्लॉय है बी है, जिसने रेड कलर का पहन रखा है। Where does F work, F कहां पर काम करता है, एफ सेल में काम करता है, सेल कंपनी में। Who wears the blue vest, blue vest किसने पहन रखी है, एफ ने पहन रखी है। The vest worn by A, the vest worn by A is of colour, A की जो वेस्ट है उसका क्या कलर है, उसका पिंक कलर है, जो कि क्वेक में काम करता है। कितने भी आए इससे रिलेटेड अब आपके वो हो जाएंगे, क्लियर। नेक्स्ट डीआई से है, डेटा इंटरप्रिटेशंस। तो आपको एक ग्राफ दे रखा है जिसमें प्रोडक्शन दे रखी है दो कंपनीज की, कंपनी ए है यहाँ पे और ये है कंपनी बी। अब आपको इसको सॉल्व करना है, कुछ नहीं होता इसमें, बस आपको गुना भाग करनी होती है, वही आपकी ये चेक करते हैं। अगर बैंकिंग के एग्जाम देखो तो वहां पे टाइमिंग बहुत ज्यादा कम होती है, तो इसलिए हमें फास्ट करना पड़ता है, बट सी सेट में ऐसा कोई इशू है नहीं, उसमें मोर देन इनफ टाइम होता है ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए। So what is the total number of item sold by company B in the year 2010? 2010 में बी की प्रोडक्शन देखो पहले तो कितनी है, बी की प्रोडक्शन है 45,000 और बी ने सेल कितना किया 2010 में 56%, तो 45 का 56% आपको निकालना है, सिंपल, और कुछ नहीं करना। तो 45 को 56 से गुना कर दो भैया, छह पाँच तीस, जीरो हासिल तीन, छह चौक चौबीस, तीन सत्ताईस, पाँच गुना पाँच पच्चीस, पाँच हासिल दो, पाँच चौक बीस और दो बाईस, जीरो सात पाँच बारह, दो दो चार और एक पाँच, पाँच दो, दो हजार पाँच सौ बीस रुपए। तो इसका आंसर क्या है, 2520।
Next, what is the difference between the total number items sold by company A in the year 2012 and that in 2011? Difference between the total number item sold by company A. अब कंपनी ए ने 2012 में कितना सोल्ड किया है? 92 है 2012 में इसकी प्रोडक्शन, और सेल कितना किया है 2012 में? 32%, यानी 92 को 32 से गुना करना है, 92 को 32 से मल्टीप्लाई करना है और हमें डिफरेंस बताना है 2011 का, तो माइनस करो इसमें से। 2011 में ए ने 60,000 की प्रोडक्शन की है, 36% सेल किया है, यानी कि 60 गुना 36, 60 गुना 36 और 92 गुना 32, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके माइनस कर दो, वो आंसर आ जाएगा। तो आप इसको खुद से करना, अगर हो सके तो कमेंट बॉक्स में आंसर करना मुझे इन सब का। बहुत ही इजी है, बस गुणा भागी है, समझ में आ गया होगा क्वेश्चंस कि आपको सिंपली डेटा इंटरप्रिटेशंस का है, डेटा आपको पढ़ लेना है, समझ में आ गया, गुना भाग कर दो, दैट्स इट। क्वेश्चन नंबर 71 है, कप लिप तो बर्ड क्या होगा? बर्ड ऑब्वियस सा है, बीक होगा भाई। क्वेश्चन नंबर 72 है, स्टेटमेंट्स दे रखी है, no women's teachers can play, some women teachers are athletes. जो विमेन टीचर्स हैं उनमें से कुछ क्या है, एथलीट्स हैं। And no women's teachers can play, और कोई भी विमेन टीचर्स नहीं खेल सकती। कंक्लूजन है, male athletes can play, some athletes can play. बिल्कुल ठीक है, कुछ एथलीट्स हैं वो खेल सकते हैं। मेल एथलीट्स कैन प्ले, अब ऐसा जरूरी नहीं है, और यहाँ पे दूसरा मेल एथलीट्स ऐसा करके कुछ ऐसी कंडीशन दे भी नहीं रखी, सो पॉसिबल आंसर क्या होगा, बी, कंक्लूजन 2 फॉलोज। फिर क्वेश्चन नंबर 73 है, all mangoes are golden in colour, जितने भी मैंगोज हैं उनका कलर क्या है, गोल्डन है। No golden colour things are cheap, कोई भी गोल्डन कलर थिंग्स है वो चीप नहीं है, सस्ती नहीं है। Conclusion, all mangoes are cheap, all mangoes are cheap बिल्कुल गलत, क्योंकि अगर ऑल मैंगोज गोल्डन है, गोल्डन कलर के हैं और कोई भी गोल्डन कलर की चीज है वो चीप नहीं है, तो ऑल मैंगोज आर चीप ये तो हो ही नहीं सकता। क्लियर। फिर golden coloured mangoes are not cheap, golden coloured mangoes are not cheap, बिल्कुल ठीक बात है। सो बी आ गया इसका answer, only conclusion 2 follows. Question number 74, एक सीरीज दे रखी है, आपको बताना है इनमें से पॉसिबल आंसर क्या होगा। ध्यान से आप इसको रीड करो, समझो और आंसर करो। तो यहाँ पे क्या है, A M B, B L B, C K C, D J C. तो यहाँ पे देखो क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है, ए के बाद बी आ रहा है, बी के बाद सी, सी के बाद डी, तो यहाँ पे पॉसिबली ई ही आएगा, तो ई इन तीन में है, तो इसको हटा दो और इसको भी हटा दो, बचे तीन। फिर सेकंड देखो एम जे के एम एल के जे, यानी कि उल्टा देखो आई जे के एल एम, तो यहाँ पे आई आएगा, आई वाले दो हैं, इसको हटा दो। अब लास्ट में देखो यहाँ है बी बी सी सी, तो पॉसिबली यहाँ पे क्या होगा, डी डी, इस तरह से आएगा। Clear? So E I D will be the right answer. Question number 75, here are some words translated from an artificial language. Dionote means oak tree. Dionote का मतलब क्या है, ओक ट्री। एक तो ये दे रखा है। फिर उसके बाद ब्लायोनोट, इसका मतलब क्या है, ओक लीफ, ओक लीफ। तो यहां से क्लियर हो जाता है, ओक का मतलब नोट है और डायो का मतलब ट्री है और ब्लायो का मतलब लीफ है। क्लियर? फिर है ब्लाइक्रिन मीन्स मैपल लीफ, ब्लाइक्रिन मीन्स मैपल लीफ। अब ब्लाई का मतलब लीफ है और मैपल का मतलब क्रीन है, तो हमें बताना है मैपल सिरप क्या है। अब मैपल का मतलब क्रीन और सिरप का मतलब, अब सिरप यहाँ पे किसी में दे नहीं रखा, बट इतना श्योर है जो सी आर आई एन है वो लास्ट में लगेगा। क्यों? बिकॉज इस तरह से डायगोनली अरेंज हो रहे हैं, अभी हमने देखा ऐसे नहीं हो रहे बिल्कुल फ्रंट में, ऐसे डायगोनली हो रहे हैं। क्लियर? तो सी आर आई एन इस पोजीशन पे होगा, ना कि इस पोजीशन पे। तो आंसर क्या आ जाएगा इसका, सी। और सिरप का कोड उससे ऑटोमेटिकली निकल जाएगा, that is P A T R I. A travelled westwards 5 kilometre, turned left and travelled 3 kilometres, turn right. तो ए किस तरह से चल रहा है, पहले वो वेस्ट चला 5 किलोमीटर, ये होता है ईस्ट, ये होता है वेस्ट, ये होता है नॉर्थ और ये होता है साउथ। क्लियर? तो ए वेस्ट चला 5 kilometre and turn left and travel 3 kilometre, और फिर लेफ्ट यानी कि यहाँ इस तरह से 3 किलोमीटर चला, then turn right and travel 9 kilometre. अब वो यहाँ से राइट मतलब इस यहाँ इस साइड 9 किलोमीटर चला, and then he travelled north 3 kilometre, और उसके बाद वो 3 किलोमीटर इस तरह नॉर्थ चलता है। तो आपको बताना है how far was A from the starting point now. A कितना दूर है अपने स्टार्टिंग पॉइंट से, तो ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट है और ये इसका डेस्टिनेशन पॉइंट है, तो कितना दूर है, 9 किलोमीटर ये वाला डिस्टेंस प्लस 5 किलोमीटर ये वाला डिस्टेंस, तो टोटल कितना हो गया, 14 किलोमीटर। ये इसका आंसर हो गया। क्लियर? सो इस तरह से ही CSAT में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Question number 77, how many dots are contained on the face opposite to that containing 4 dots. इस फिगर को अच्छे से देखो और समझो इसको। ये ये पूछ रहे हैं कि जो 4 है, मान लो एक डाइस है उस पर इस तरह से नंबर दे रखे हैं 1 2 3 4 5 और 6, तो 4 के अपोजिट पूछ रहा है कौन से नंबर होगा।
तो आप दो फिगर्स को देख सकते हो। फिगर नंबर सेकंड में देखो चार के अगल बगल में कौन से है, एक और पांच है। चार के एडजेसेंट में कौन से हैं, एक और पांच है। और फिर यहाँ पे आप ये देख सकते हो एक और पांच के बगल में कौन सा है, दो है। तो यहाँ से एक और पांच इधर भी है, एक और पांच इधर भी है, तो चार के अपोजिट कौन सा होगा, दो, जब हम सेकंड को फर्स्ट से कंपेयर करेंगे। क्लियर? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि फोर के अपोजिट कौन सा डॉट हुआ, टू। क्लियर? अब यहाँ पे एक तो तरीका है ये करने का, सेकंड तरीका क्या है जो कि मैं प्रीवियस लेक्चर्स वीडियोस में भी बता चुका हूँ। आप CSAT से रिलेटेड जो एट आवर की लॉन्ग वीडियोस है जिसमें मैंने previous year questions paper specially UPSC के कंप्लीट किए हैं, उसमें मैंने आपको ट्रिक बता रखी है या किस तरह से डाइस को, डाइस के मतलब, मतलब कोई भी क्वेश्चन आता है डाइस से रिलेटेड, अगर आपको पूछा गया हो कि इसके साथ में कौन सा डॉट आएगा, इसके इसके अपोजिट में कौन सा डॉट आएगा, तो उसके लिए सिंपल सा आपको क्या करना है, एक जैसे कि हम कमरे में बैठे हैं उसको एज्यूम कर लेना है डाइस की तरह, तो आप जिस जिस जैसे जैसे फिगर में दिया हो उसी तरह से अरेंज करते जाओ। कहने का मतलब ये है, जैसे कि मान लो ये रूम में बैठे हो आप, ये सामने की दीवार है, ये पीछे की, ये आपके राइट साइड की, ये लेफ्ट साइड की, ये ऊपर, ये ऊपर आपके सीलिंग हो गई और ये हो गया आपके बेस। क्लियर? तो यहाँ पे चार, एक और पांच साथ में है, तो चार मान लो कि सामने वाली की दीवार पर है और एक क्या है ऊपर वाली दीवार पे और पांच है राइट साइड वाली दीवार पे। तो इनका जो पॉइंट है, जब भी आप इस तरह से जब रूम बनाते हो तो ये पॉइंट होता है, ये कॉमन होता है तीन साइड का, समझ रहे हो इस बात को। आप कॉर्नर देखो, सामने की दीवार की, साइड की दीवार की और सीलिंग की, इनके जो कॉमन पॉइंट है वो कहाँ पे होगा, ये वाला पॉइंट कॉर्नर पे। क्लियर? तो चार एक पांच अरेंज हुए। अब एक पांच के साथ दो भी है, यानी कि ऊपर की that is ceiling, right side की फाइव, और कॉमन पॉइंट कौन सा हुआ, पीछे का दो, तो चार के अपोजिट कौन सा हो गया, दो। क्लियर? इस तरह से भी आप इजीली कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 78 है, two positions of a dice are shown, when four is at the bottom what number will be on the top. अब यहाँ पे इसको देखो, डाइस को समझो अच्छे से। ये पूछ रहे हैं कि अगर चार बॉटम पे है तो उसके अपोजिट यानी कि उसके टॉप पे कौन होगा, डाइस के टॉप पे कौन सा नंबर है। ध्यान से देखो इस फिगर को। अब देखो एक है, एक के साथ में दो और तीन है, क्लियर, और यहाँ पे एक के साथ में पांच और छह है। कहने का मतलब एक के साथ में दो, तीन, पांच और छह आ गया, तो ऑटोमेटिकली आंसर निकल गया, एक के अपोजिट कौन सा होगा, चार होगा। तो क्वेश्चन में क्या पूछा है, when four is at the bottom what number will be on the top, the number on the top will be one.
Clear? Question number 79 syllogism से है, आपको बताना है वैलिड और इनवैलिड स्टेटमेंट। तो आपको दे रखा है no spoons are pens, some cat are pens. तो ये मान लो इस तरह से कैट्स और ये मान लो पेन्स हैं, कैट्स पेन्स। सम कैट्स मतलब ये वाला जो हिस्सा है, some cats are pens, no spoons are pens, no spoons are pens, इस तरह से। क्लियर? सो कंक्लूजन दे रखा है some cats are not spoon, some cats are not spoon, बिल्कुल ठीक बात है। अभी हमने देखा कि कुछ बिल्लियां पेन है, कि कुछ कैट्स पेन्स है, यानी कि ये वाला जो हिस्सा है वो क्या हुआ, पेन भी हो गया और कैट भी हो गया, दोनों हो गया। क्लियर? और हमने ये भी देखा कि जितने पेन है, नो स्पून्स आर पेन्स, वो पेन्स वो स्पून्स नहीं है, या फिर जितने भी स्पून्स हैं वो पेन्स नहीं है, तो इसका मतलब कुछ जो बिल्लियां हैं, कुछ कैट्स हैं, आर नॉट स्पून्स। क्लियर है? तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाती है, ये हो जाती है आपके वैलिड स्टेटमेंट। इसी तरह से नेक्स्ट आपको बताना है some mans are not animals, some and all mans are airplanes. तो यहाँ पे आप लिख लो मैन लिख लो और फिर एक इस तरह से वेन डायग्राम बनाओ, all mans are airplanes, all mans are airplanes and some mans are not animals. कहने का मतलब ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला जो हिस्सा है, some mans are not animals, समझ गए? तो कंक्लूजन दे रखा है some airplanes are not animals. Some airplanes यानी कि अगर ऑल मैन्स आर एयरप्लेन्स हैं तो सम एयरप्लेन्स यानी कि ये वाला हिस्सा आर नॉट एनिमल्स, बिल्कुल ठीक है, because if some man are not animals and all man are airplane, तो हम यहाँ पे एयरप्लेन पुट कर सकते हैं इसकी जगह। तो यही तो कंक्लूजन में दे रखा है some airplanes are not animals, तो ये भी वैलिड हो जाती है। वेन डायग्राम बनाओ, बहुत ही ईजी हो जाएगा करना। क्वेश्चन नंबर 81 है, A and B start a business with initial investment in the ratio twelve ratio one and their profit were in the ratio four ratio one. If A invested the money for 11 months, then B invested the money for. इसकी मैं आपको ट्रिक बताता हूं जल्दी करने की। देखो 12 और 11 इनका इन्वेस्टमेंट है, चार रेशो एक इनका प्रॉफिट है। ए ने अपना पैसा 11 महीने तक इन्वेस्ट किया, तो आपको बताना है बी ने कितने महीने अपना पैसा इन्वेस्ट किया। क्लियर? तो ए का कितना दे रखा है 12 और महीने कितने दे रखे हैं 11, यानी कि 12 मल्टीप्लाई में 11 डिवाइडेड बाय बी का कितना दे रखा है 11 और मंथ हमें बी के लिए निकालना है तो एक्स आ जाएगा यहाँ पे। क्लियर? आप बी को इस तरह से मान लो, बी ही मान लो, और प्रॉफिट कितना दे रखा है Four ratio one. Clear? अब इसको सॉल्व कर लो, बी की वैल्यू आ जाएगी। बी की वैल्यू क्या आएगी? थ्री। तो बी ने तीन महीने तक रुपया इन्वेस्ट, तीन महीने तक अपना पैसा इन्वेस्ट किया। क्लियर है? कभी भी इस तरह के सवाल आते हैं तो आपको ऐसे ही करना है। इस, अगर आप इसका लेंथी मेथड भी है, आप ऐसे कर सकते हो। पहले क्या करो कि मान लो कि मान के चलो जैसे बारह और ग्यारह कितने होते हैं, थर्टी थ्री होते हैं, तो हमने मान लिया तीन सौ तीस रुपए एक महीने के टोटल इन्होंने इन्वेस्ट किए। फिर आप क्या करो, उस तीन सौ तीस को थर्टी थ्री से डिवाइड करो, फिर टेन आएगा, फिर उसको ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करो, वन ट्वेंटी, वन टेन, इस तरह से करोगे, थोड़ा सा लेंथी हो जाएगा, उसमें आपको दो मिनट लगेंगे। ये आपका हो जाएगा थर्टी सेकेंड्स में ही, फोर टाइम्स आपका टाइम बच रहा है, समझे। क्वेश्चन नंबर एटी टू है, the price of a TV increased thirty percent before budget and in budget twenty percent is also increased, total increase कितना हुआ प्राइस में? बच्चों की तरह मत करना तीस और बीस पचास परसेंट, अगर इतना आसान होता तो वो क्यों पूछता, और वैसे ये है भी इतना आसान, बट ऐसा भी नहीं है कि आप जोड़ ही दो तीस और बीस पचास परसेंट। तो आपको इस केस में क्या करना है, सिंपल, आपको पहला क्या दे रखा है, तीस परसेंट का रेट बढ़ा, फिर बढ़ा बीस परसेंट। अब ये बीस परसेंट बढ़ा तो है, बट ये बढ़े हुए तीस परसेंट पे बढ़ा है, समझो इस बात को, यानी कि तीस का बीस परसेंट कितना हुआ, छह, सिक्स हुआ ना, तो सिक्स प्लस जो ट्वेंटी है ये वाला, तो टोटल कितना हो गया, तीस बीस पचास और छह, छप्पन परसेंट इंक्रीमेंट। इसको मैं आपको समझा देता हूँ। मान लो सौ रुपए का टीवी था, तीस परसेंट रेट बढ़ा, एक सौ तीस रुपए का हो गया, फिर बीस परसेंट बढ़ गया। अब एक सौ तीस का बीस परसेंट कितना होता है, छब्बीस होता है, तो एक सौ तीस में से एक सौ, एक सौ तीस में से छब्बीस जोड़ो कितना हो गया, एक सौ छप्पन रुपए। अब सौ का एक सौ छप्पन कितना होता है, छप्पन परसेंट ही तो होता है। हमने क्या किया स्टार्टिंग में, हमने तीस लिखा प्लस ये बीस परसेंट किया प्लस तीस का बीस परसेंट किया, दैट इज सिक्स, इसको ऐड कर दिया फिफ्टी सिक्स। क्लियर? इसी तरह का एक क्वेश्चन है, question number eighty three, the price of a commodity is reduced two times forty percent and ten percent respectively, what is the percentage decrease in the price? तो पहले चालीस परसेंट घटा, फिर दस परसेंट घटा, अब चालीस का दस परसेंट और निकाल दो, चालीस का दस कितना होता है, चार होता है, तो चालीस और दस पचास और चार फिफ्टी फोर परसेंट, यानी कि पहले जो सौ रुपए की चीज थी वो चालीस परसेंट घट गई, यानी कि वो कितने की रह गई, साठ की रह गई। चालीस परसेंट घट गई तो वो साठ की हो गई। अब यहाँ पे साठ पे दस परसेंट और घट गई, यानी कि छह रुपए और घट गई, तो कितना हो गया फिफ्टी फोर। जो सौ की चीज है वो फिफ्टी फोर की हो गई, तो परसेंटेज डिक्रीज कितना हुआ फिफ्टी फोर। अब इसको हंड्रेड में से हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो आंसर आ जाएगा, दैट इज फोर्टी सिक्स परसेंट।
100 की चीज 54 की हो गई, तो कितना परसेंट रिडक्शन हो गया, 46% का। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 84 है, two trains of the same length but with different speed pass a static pole in 4 seconds and 5 seconds respectively. In what time will they cross each other when they are moving in same direction and opposite direction? तो दो ट्रेन है सेम लेंथ की, कोई भी लेंथ मान लो, हम 100 मान लेते हैं, एक है 100 मीटर लंबी, दूसरी भी 100 मीटर लंबी है। तो एक तो पोल को 4 सेकंड में पार करती है, यानी इसकी स्पीड हो गई 25 मीटर पर सेकंड। ये ट्रेन एक ही स्पीड मान लो, एक 5 सेकंड में पोल को पार करती है तो इसकी स्पीड होगी 20 मीटर पर सेकंड, ये बी की स्पीड मान लो। क्लियर। तो अगर वो, तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि in what time will they cross each other when they are moving in the same direction and in the opposite direction. Relative speed का कल मैंने बताया था, अगर सेम डायरेक्शन है तो माइनस करेंगे, अपोजिट डायरेक्शन है तो प्लस करेंगे स्पीड को। तो डिस्टेंस टोटल कितना हो गया दोनों ट्रेन का, लेंथ हो गया, दैट इज 100 प्लस 100 200 मीटर, ये टोटल डिस्टेंस हो गया जब क्रॉस करेगी एक दूसरे को। और speed in case of same direction minus हो जाएगी, 25 में से 20 के 5, तो सेम डायरेक्शन में आ गया टाइम 40 सेकंड का। क्लियर। डिस्टेंस अपॉन स्पीड किया हमने, 40 आ गया। अपोजिट डायरेक्शन के केस में क्या आएगा, हम इसको ऐड कर देंगे, यानी कि 45 से डिवाइड करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा 40/9। तो अपोजिट डायरेक्शन में कितनी स्पीड होगी, 40/9 सेकंड्स। क्वेश्चन नंबर 85 है, a monkey, a monkey ascends a greased pole 12 metre high, 12 metre लंबा एक पोल मान लो आप, और ग्रीस्ड पोल है, ही ascends 2 metre in the first time. तो एक मंकी मान लो आप, मंकी मुझे नहीं बनाना आता, मान लो ये बंदर है, तो ये 2 मीटर चढ़ा पहले मिनट में और फिर slips down 1 metre in the alternate minute, और 1 मीटर अगले मिनट में स्लिप डाउन कर जाता है। तो इवेंचुअली कितना चढ़ता है वो, 1 मीटर ही चढ़ता है। 1 मीटर कब चढ़ता है, 2 मिनट में। 1 मीटर 1 मिनट में 2 मिनट, 2 मीटर चढ़ा, दूसरे मिनट में 1 मीटर फिसल गया, यानी कि फाइनली वो 1 मीटर ही चढ़ा 2 मिनट में। समझे इस बात को? तो 12 मीटर का पोल है तो 10 मीटर उसको कितना लगेगा, अगर 1 मीटर 2 मिनट लेता है तो 10 मीटर चढ़ने में 20 मिनट लेगा।
और फिर ट्वेंटी फर्स्ट इक्कीसवें मिनट में वो इसके टॉप पे होगा, दो मिनट, दो मीटर चढ़ गया, बिकॉज फिर उसको फिसलने की जरूरत ही नहीं, फिर, फिर वो फिसलेगा ही नहीं। जब वो टॉप पे पहुंच जाएगा तो ट्वेंटी फर्स्ट मिनट में, इक्कीसवां जो मिनट होगा उसमें वो इसके टॉप पे पहुंच जाएगा। अब यहाँ पे कंफ्यूजन होती है, दो प्रकार की कंफ्यूजन है, इस क्वेश्चन को मैं बताता हूँ किस तरह से। अब जैसे स्टेटमेंट को आप दोबारा से पढ़ो कि a monkey ascends a greased pole 12 metre high, he ascends 2 metre in first minute and slips down 1 metre in the alternate minute. अब जल्दबाजी में कुछ बच्चे क्या करते हैं, ये जो 2 मिनट दे रखा है, एक तो चढ़ने वाला और एक फिसलने वाला, इसको वो कंसिडर नहीं करेंगे, वो इन 2 मिनट को 1 मिनट ही कंसिडर करते हैं जल्दबाजी में। उनको आता है क्वेश्चंस, बट जब वो फटाफट पढ़ रहे होते हैं तो वो गलत कर जाते हैं। तो इस केस में क्या होगा, उनका गलत हो जाएगा, तो वो कराएंगे इलेवेंथ मिनट में वो टॉप पर पहुंच जाएगा। समझे इस बात को? ये कब होता है, जब आप ढंग से नहीं पढ़ते क्वेश्चंस को। सेकंड ट्रैप किस तरह से आता है कि कुछ होते हैं वो ये कहते हैं कि जो बंदर है वो पोल पर चढ़ रहा है, मान लो वो इस तरह से 20 मिनट में 10 मीटर चढ़ गया, अब बचा 2 मीटर, अब वो इस टॉप पे नहीं पहुंचेगा 2 मीटर में, टॉप से बिल्कुल इस पॉइंट पे रहेगा। समझो इस बात को, यानी कि मान लो ये पोल है ना, तो वो यहाँ पे पहुंचा, इस टॉप पे नहीं पहुंचा ट्वेंटी फर्स्ट मिनट में, यानी कि 21वीं छलांग में, यानी कि वो नेक्स्ट अपने जंप में या फिर यानी कि 21वें मिनट में वो टॉप पे नहीं पहुंचा, बिल्कुल इस पॉइंट पर रहा, इस पॉइंट पर। समझ रहे हो इस बात को? तो वो क्या करते हैं, उसको ट्वेंटी फर्स्ट प्लस वन करके 22 मिनट लिख देते हैं कि ए, फिर जो 1 मिनट होगा तब वो ऊपर चलेगा। इस तरह से कुछ इस तरह से इसको करते हैं सॉल्व, जो कि बिल्कुल ही गलत है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, समझे इस बात को। तो UPSC CSAT में इस तरह के क्वेश्चंस काफी बार पूछे गए हैं, खासकर कि कोई चढ़ रहा है 2 मीटर फिर 1 मीटर फिसल गया, ऐसे 2 से 3 बार मैंने देख लिए क्वेश्चंस पूछ रही है यूपीएससी। क्वेश्चन नंबर 86 है, a rectangular block 6 centimetre by 12 centimetre 15 centimetre, ये मेजरमेंट दे रखी है 6 बाई 12 बाई 15, is cut up into exact number of equal cubes. तो पहले आप इसका क्या करो, मेजरमेंट जो दे रखी है इसका एरिया निकाल लो, कितना हो गया, इसको मल्टीप्लाई किया, क्लियर। अब आपको यह बताना है कि ये रेक्टेंगुलर ब्लॉक है, इसको इक्वल नंबर ऑफ क्यूब्स में कट किया गया, तो least possible number of cubes कितनी होगी। अब क्यूब का आपको वॉल्यूम पता होना चाहिए, तीन गुना तीन गुना तीन, यही तो होता है क्यूब का वॉल्यूम, तो आंसर आ जाएगा, नंबर ऑफ क्यूब्स निकल जाएगी। इसको करो सॉल्व, कैसे करोगे, 3 4 और 5, 40।
तो कितनी क्यूब्स होगी टोटल? 40। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 87 है, the sum of the two digit of a two digit number is one less than the product of two digits of the same number. What is the definitely number? What is the definitely the number? आपको वो एक निश्चित नंबर बताना है जो इस स्टेटमेंट को सेटिस्फाई करे। तो यहाँ पे देखो, the sum of the two digit of a two digit number, मान लो दो डिजिट नंबर है कोई, टेन एक्स प्लस वाई होता है वैसे तो, तो एक्स वाई मान लो दो नंबर है। एज पर दी क्वेश्चन क्या है, इनका जो सम है एक्स प्लस वाई का, इनके जो दो डिजिट है ना एक्स और वाई है टू डिजिट नंबर के, उस उनका जो सम है x plus y is one less than the product of two digit number. X Y इनका प्रोडक्ट हो गया माइनस वन, ये इक्वेशन बन रही है। तो आपको वो नंबर बताना है। अब दो डिजिट नंबर है 11 10 से लेके 99 के बीच में, आप सोच के देखो इसमें मान लो कि हमने 23 पुट कर दिया, 2 और 3 लिया टू डिजिट नंबर, यहाँ पे 2 और 3 5 होते हैं, 2 और 3 की गुना कर दो भैया, ये भी 5 आएगा, तो 23 भी हो सकता है, बट ये 3 और 2 भी तो हो सकता है, 3 2 की मल्टीप्लाई कर दो तो ये 32 भी हो सकता है, यानी डेफिनेटली कोई एक नंबर तो नहीं होगा। और सेकेंडली हमें इक्वेशन दे रखी है x plus y is equal to x y minus one, और वैल्यू एक की भी नहीं दे रखी, तो इस केस में हम क्या लिखेंगे कि जो आंसर है वो क्या होगा, इसका कुछ भी नहीं होगा, मतलब कि स्टेटमेंट ही अधूरी है, क्वेश्चन ही अधूरा है, तो कोई रिक्वायर्ड आंसर नहीं होगा। Ram purchased a steel wire. Next question, question number 88। Ram purchased a steel wire, he cut 16 pieces of 2.5 meter, 12 pieces of 1.5 meter, 20 pieces of 0.5 meter. Instead, if he had cut the piece of 1.7 meter only, how piece could have been made? तो आपको ये बताना है, राम ने एक स्टील, तो यहाँ पे देखो आप कि राम ने एक स्टील की वायर ली, उसने 16 पीस तो काटे ढाई ढाई मीटर के, यानी 16 को जब आप ढाई से गुना करो कितने आएगा, 16 इंटू टू थर्टी टू, थर्टी टू प्लस एट फोर्टी, चालीस तो ये हो गए। फिर आगे 12 को डेढ़ से गुना करो तो 18 ये आ गया, 20 को पॉइंट पाँच से करो 10 ये आ गया, तो 40 10 50 10 60 और 8 68, 68 मीटर की टोटल वायर है ये, जो वायर की लेंथ है वो 68 मीटर की है। अब यहाँ पे ये पूछा गया है कि अगर वो 1.7 मीटर के पीसेस काटता तो डिवाइड कर देंगे तो कितने पीस बनते, 17 चौक अड़सठ, 40 पीस बनते। क्लियर।
Next question number 89, 3/4 of a number is, 3/4 of a number is 20 less than the 80% of the same number. इसी नंबर का 80% का 20 लेस है, तो what is the 60% of that number. तो पहले x निकाल लो, फिर उसका 60% निकाल लो। तो x कैसे निकलेगा, three by four x is equal to eighty x minus LCM लिया, ये आ गया। क्लियर। तो ये आ गया आपके three hundred x is equal to three twenty x minus eight thousand. तो ये ट्वेंटी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 8000 आ जाएगी। तो x आ जाएगा आपके पास 400। तो 400 हमारे पास नंबर आ चुका है जिसका हमें 60% बताना है, तो वो होता है 240, जो कि इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 90 है, मिसिंग टर्म्स है, बतानी है आपको यहाँ पे नेक्स्ट कौन सी आएगी। R Q N S R O T S P U T Q. Try करो, इसे सॉल्व करो। तो यहाँ पे देखो सीक्वेंस फॉलो हो रही है, अल्फाबेटिकल सीक्वेंस पूरी की पूरी सही से फॉलो हो रही है। R S T U V Q R S T U N O P Q R, तो वी यू आर इसका आंसर हो जाएगा, सिंपल है। अब देखो सी के बाद एफ आ रहा है, यानी डी और ई नहीं लिया गया। फिर एफ के बाद आई आ रहा है, यानी जी और एच नहीं लिया गया, नहीं लिया गया। फिर आई के बाद एल आ रहा है, यानी जे और के नहीं लिया गया। इसी तरह से एम और एन नहीं लिया जाएगा तो यहाँ पे ओ आएगा। क्लियर। सो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, O will be the right answer. फिर आपको एक सीक्वेंस दे रखी है, आपको बताना है इस सीक्वेंस में से इनमें से कौन सा ऑप्शन होगा। इजी होते हैं बहुत ही, कुछ नहीं करना, इन चारों को इसमें पुट करना अलग से फटाफट, 10 से 20 सेकंड का काम होता है और 10 से 20 सेकंड में चेक करने ला कोई पैटर्न बन रहा है तो वो आपका आंसर होगा। तो 30 सेकंड के अप्रोक्स आपका ये हो जाएगा। क्लियर। सो इस केस में इसका आंसर क्या होगा, डी होगा। यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है, आप देख सकते हो ए बी सी और फिर सी बी ये वाला, और फिर एक पैटर्न बनेगा B C A slash A B C C B B C A slash A C slash C A B slash B A. तो A B C, B C A, C A B, C B, A C, B A, तो इस तरह से एक पैटर्न फॉलो हो रहा है, तो आंसर आएगा इसका डी। क्लियर। फिर नेक्स्ट है आपको क्वेश्चन दे रखा है पजल से related. There are 8 friends in a class, namely Aminet, Balwant, Charlie, Deepika, Edward, Farida, Gauri and Henry. तो इस तरह से आप इसको पढ़ो, क्या कंडीशंस दे रखी है हम वहीं से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स के नेम दे रखे हैं और ये कैफेटेरिया में बैठे हैं। यहाँ पे एक टेबल है इस तरह से, इसको इनका जो फेस है वो किस तरह से है, सेंटर फेस्ड है, इस तरह से वो बैठे हैं टेबल पे। And they order ice cream from 2 different brands, एक है लंदन डेयरी की और एक है कॉर्नर हाउस की। और यहाँ पे कंडीशंस क्या दे रखी है कि 4 of the 8 friends like Corner House, others like London Dairy. यानी 8 जो दोस्त बैठे हैं उनमें 4 को लंदन डेयरी है, 4 को कॉर्नर हाउस पसंद है, वही ऑर्डर करेंगे वो। और कोई भी 2 फ्रेंड्स जिनको लंदन डेयरी पसंद है वो इमीडिएट नेबर्स यानी कि आसपास नहीं बैठे। समझ रहे हो इस बात को? यानी कि मान लो अगर बलवंत को लंदन डेयरी पसंद है तो इसके आसपास ऐसा कोई भी नहीं बैठा जिसको लंदन डेयरी पसंद हो, तो यहाँ पे या तो कॉर्नर हाउस वाला बैठा होगा तो इधर भी कॉर्नर हाउस का बैठा होगा कोई बंदा। क्लियर? अब हम स्टार्ट करते हैं पजल्स को बनाना। Amanet who likes London Dairy sits third to the left of Harry. तो पहले आप इस तरह से एक सर्कल बना लो, टेबल बना लिया हमने। अब दोस्तों को बिठा देते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 और 8। ये 8 मित्र यहाँ पर बैठेंगे। पहली कंडीशन क्या कहती है, Aminet who likes London Dairy sit third to the left of Harry. मान लो हैरी की पोजीशन है यहाँ पे, आप कहीं भी मान लो, आप कहीं भी मान लो जो जो स्टेटमेंट दे रखी है, चाहे आप हैरी को यहाँ पे लिख दो, यहाँ पे लिख दो, यहाँ पे कहीं भी लिख दो, वो अपने आप लास्ट में क्या होगा, सही से अरेंज हो जाएगी। तो मान लो हमने हैरी को यहाँ पुट किया, हमने हैरी को यहाँ पर रखा, तो अमिनेत की पोजीशन क्या है, third to the left of Harry, यानी 1 2 और 3, अमिनेत की पोजीशन ये हो गई। सेकंड क्या कहता है, Gauri who likes Corner House sit second to the right of Edward. तो गोरी को जिसको कॉर्नर हाउस पसंद है वो एडवर्ड के सेकंड राइट में बैठी है। अब हम यहाँ पे गोरी की पोजीशन नहीं लगाएंगे, पहले हम देख लेते हैं हैरी अमनेत से रिलेटेड या फिर कोई ऐसी कंडीशन जहां पे हमें कुछ ऐसा क्लू मिलता हो, ऐसी कोई ये जो प्रॉब्लम्स है हमारी सॉल्व होती हो मैक्सिमम। तो इसको पूरा पढ़ो। Farida and Charlie are immediate neighbour to each other. Farida does not like London Dairy. Balwant is immediate neighbour of Farida. अब यहाँ पे देखो, Farida Charlie immediate neighbour to each other. Farida और चार्ली ये इमीडिएट नेबर है। Balwant is immediate neighbour of Farida. Balwant is immediate neighbour of Farida. Clear? But not Henry. यहाँ पे हेनरी या हैरी कुछ भी लिख लो।
तो बलवंत है, तो अभी हमने यहाँ पे क्या देखा, बलवंत, फरीदा और चार्ली, इस तरह से कॉम्बिनेशंस बनेगी। तो यहाँ पे बलवंत, फरीदा, चार्ली यहाँ तो लिख नहीं सकते, बिकॉज अगर यहाँ, बिकॉज यहाँ तो अमनेत आ गया, तो बलवंत, फरीदा, चार्ली ये तो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है कि बी एफ सी ये तीनों इस तरह से बैठे होंगे साथ में, यानी बी एफ सी इस तरह से आएगा। क्लियर? तो बी एफ सी यहाँ नहीं आ सकता बिकॉज यहाँ अमनेत आ गया, बी एफ सी यहाँ नहीं आ सकता, सिमिलरली यहाँ भी नहीं आ सकता। तो ये जो चार यहाँ पे दे रखी है पोजीशन, यहाँ पे कहीं पे बी एफ सी आएगा। मान लो हम बी एफ सी यहाँ लगा देते हैं, तो फिर एडवर्ड और गौरी की पोजीशन को प्लेस करना मुश्किल हो जाएगा, समझे इस बात को। तो यहाँ पे हम किस तरह से इसको देखेंगे, हम ये देखेंगे जो बलवंत है वो हेनरी के पास में नहीं बैठता, यानी ये तो क्रिस्टल क्लियर है कि बलवंत की पोजीशन इन दो में से कहीं एक पर होगी। मान लो हमने यहाँ पे बलवंत को लगा दिया और यहाँ पे फरीदा को और यहाँ पे चार्ली को। अब हम देखते हैं नेक्स्ट हमें क्या दे रखा है, Gauri who likes corner house sit second to the right of Edward. जो एडवर्ड है उसके सेकंड टू द राइट में गौरी बैठी है। अब एडवर्ड की पोजीशन यहां पर होगी, इसके सेकंड राइट में इस पर गौरी बैठी है। अब बचा कौन, दीपिका, तो दीपिका की पोजीशन यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेट हो जाती है। अब यहाँ पे आप क्या करो इस क्वेश्चंस को करने में, अब ये तो मैंने केस वन यानी कि वन गो में ही इसको कंप्लीट कर दिया, बिकॉज ये मैंने पहले ऑलरेडी कर रखा है। जब मैंने एक्चुअली में इसको किया था तो मुझे दो केस लेने पड़े थे। इसी तरह से जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आप दो पॉसिबिलिटी लेके चलना, प्लेस करते जाओ, दो तीन पॉसिबिलिटी रखो कि मान लो बीएफसी को यहां पुट किया तो उससे क्या होगा, आपकी जो पजल्स है वो गलत बनेगी, तब आपकी जो सेकंड पॉसिबिलिटी है उस पर सही बनेगी, समझ रहे हो इस बात को, तो ऑटोमेटिकली वो हो जाएगा। तो यहाँ पे अब हम आइसक्रीम्स को देख लेते हैं। Amanet who likes London Dairy, Amanet को कौन सी पसंद है भैया, लंदन डेयरी आइसक्रीम पसंद है। अब लंदन डेयरी वाले दो आपस में आसपास नहीं बैठते, हमने पहले पढ़ा था, तो ये तो क्रिस्टल क्लियर हो गया। गौरी को कॉर्नर हाउस है और एडवर्ड को भी कॉर्नर हाउस पसंद है। फिर और आइसक्रीम कहां पर दे रखी है, फरीदा को लंदन डेयरी पसंद नहीं है, यानी फरीदा को कॉर्नर हाउस पसंद है। क्लियर? तो कॉर्नर हाउस तीन हो गया, एक दो और तीन। अब चौथा कॉर्नर हाउस हम कहाँ रखें, अगर बलवंत के पास रख देंगे तो लंदन डेयरी के ये तीनों हो जाएंगे जो कि हो नहीं सकते as per the given conditions. तो कॉर्नर हाउस को हम यहाँ पे रखेंगे हैरी के पास, ताकि यहाँ पे लंदन ड्रीम्स आए, यहाँ भी लंदन सॉरी लंदन डेयरी आए, यहाँ भी लंदन डेयरी आए।
समझ रहे हो इस बात को? अब ये हो गया हमारा पजल सॉल्व। अब इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो हमारे करेक्ट होंगे। जैसे कि out of the following 5 friends 4 are alike in a certain and thus form a group, find out the one who does not belong to the group. Balwant, Edward, Amneet, Charlie और दीपिका। तो इसमें से ये देखो हमें क्या क्या दे रखा है, बलवंत दे रखा है, एडवर्ड दे रखा है, अमनेत दे रखा है, चार्ली दे रखा है और दीपिका दे रखा है। तो दीपिका को लंदन डेयरी पसंद है, चार्ली को लंदन डेयरी पसंद है, अमनेत को लंदन डेयरी पसंद है, बलवंत को भी लंदन डेयरी पसंद है, सिर्फ एडवर्ड है उसी को ही कॉर्नर हाउस पसंद है, बाकी सभी मित्रों को लंदन डेयरी पसंद है। तो जो एडवर्ड है वो इस ग्रुप का हिस्सा नहीं बनता, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, 2, एडवर्ड। क्वेश्चन नंबर 94 है, in which of the following pair both the friends like corner house. अब आपको यहाँ पे देखो कॉर्नर हाउस कौन किस किस को पसंद है, तो ये यहाँ पे देखो ये एडवर्ड है, इसको कॉर्नर हाउस पसंद है, फिर हेनरी को भी कॉर्नर हाउस पसंद है, ये देखो दोनों के दोनों। तो यहाँ पे देखो एडवर्ड और हेनरी है कहीं पर, ये रहा डी, डी इसका आंसर हो गया। Which of the following is true about Deepika? Deepika likes corner house, बिल्कुल नहीं, अभी हमने देखा दीपिका को लंदन डेयरी पसंद है भैया, तो ये गलत हो गया। Henry Edward immediate neighbour of Deepika, Henry and Edward are not immediate neighbour of Deepika. Deepika के इमीडिएट नेबर कौन है, गौरी और हेनरी, तो सेकंड भी रॉन्ग हो जाएगी। तो इसी तरह से आप देखते रहना। Henry sit third to the left of Deepika, Henry sit third to the left of Deepika, बिल्कुल गलत। Henry sit immediate right to Deepika, तो ये भी गलत हो गया। Deepika sit, Deepika sit second to the left of Charlie, तो चार्ली कहां पर है, ये रहा, इसका सेकंड लेफ्ट हो गया, इसका सेकंड लेफ्ट हो गया दीपिका, ये बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 96 है, what is the Farida position with respect to Edward. अब ये देखो यहाँ पे है एडवर्ड, इसमें फरीदा की पोजीशन आपको बतानी है, तो फरीदा की पोजीशन होगी, ये सेंटर फेस कर रखा है, ये इसका हो गया लेफ्ट साइड, ये हो गया right side, so second to the left, second to the left. Question number 97 है, if all the 8 friends sit in alphabetic order of their names in anti-clockwise direction starting from Amneet, how many friends position will remain same excluding Amneet? तो ये जितने भी दोस्त हैं ये अगर एंटी क्लॉकवाइज इस तरह से अल्फाबेटिक डायरेक्शन में अरेंज हो, यानी अमनेत के बाद आए अगर बलवंत, बलवंत के बाद चार्ली, चार्ली के बाद दीपिका आए, तो किसकी पोजीशन सेम रहेगी? तो यहाँ पे आप देखो अमनेत को एक्सक्लूड करना है, उसको इंक्लूड नहीं करना, तो अमनेत तो यहाँ पे रहेगा ही रहेगा, राइट। फिर उसके बाद यहाँ पे बलवंत आ जाएगा, फिर उसके बाद चार्ली आ जाएगा, फिर यहाँ पे दीपिका आ जाएगी, फिर यहाँ पे एडवर्ड आ जाएगा, फिर यहाँ पे फरीदा आ जाएगा। अब देखो फरीदा और फरीदा, एक तो ये हो गया, अब यहाँ पे आ गया गौरी और यहाँ पे आ गया हेनरी, यानी कि जब इसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अल्फाबेटिक अरेंज करेंगे तो एक्सक्लूडिंग अमनेत सिर्फ एक ही है जो कि फरीदा, जिसकी पोजीशन सेम रहेगी, तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, Farida. So how many friends पूछ रखा है, तो आंसर क्या होगा, 1। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 99 है, in a box there are red, there are 8 red, 7 blue, 6 green balls, one ball is picked up randomly, what is the probability that it is neither red nor green. तो यहाँ पे आप ये देखो कि टोटल नंबर ऑफ बॉल्स कितनी हुई, 8 plus 7 plus 6, that is 14 and 7 21। एक बॉल रैंडमली पिक की गई है, आपको प्रोबेबिलिटी बतानी है, is neither red nor green. So red वाली कौन सी है, 8, ये नहीं होगी, नोर ग्रीन यानी कि seven by twenty one which is one by three. Question number 100, the average age of 10 people learning yoga is 32 years. When the age of their instructor is added then the average become 34 years. Find the age of instructor. आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, 32 गुना 10 320, और जब इंस्ट्रक्टर आ गया यानी टोटल नंबर ऑफ पीपल 11 हो गए तो एवरेज एज 34 हो जाती है। इसकी मल्टीप्लाई करो तो कितना आएगा, 340 एंड 34, 374 में से 20 को जब आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो आ जाएगा आपके पास 54। एक तो तरीका ये है, इस तरह से कर लेना। सेकंड आपको और इजी बता देता हूं इससे भी। अब देखो 10 लोग हैं और 32 एवरेजेस हैं, और जब 11वां इंस्ट्रक्टर आ गया तो 34 हो गई एवरेजेस। कहने का मतलब 34 एक तो ये अलग से लिख लो, प्लस जो 11वां बंदा आया है तब जाके 34 हुई है, इसका मतलब 32 से 34 कितना इंक्रीज हो रहा है, 2 का, एवरेज 2 बढ़ रही है। और टोटल नंबर ऑफ पीपल्स पहले कितने थे, 10 थे, तो 10 गुणा 2 कितना हो गया, 20 हो गया, तो ये आ गया 54।